नरसिंह चतुर्दशी इस महामहोत्सव में और ख़ास तौर पर हमारे मध्य और कोई नहीं, इस्कॉन की इतनी बड़ी हस्ती श्रीमान गौरांग प्रभु मौजूद हैं। जैसे सतयुग में जब भगवान नरसिंहदेव प्रकट हुए थे तो ये एक ब्रेकिंग न्यूज़ थी पूरे ब्रह्मांड में, सारे देवताओं के मध्य, क्योंकि जो उत्पात, जो आतंक हिरण्यकशिपु ने फैलाया हुआ था और अचानक ऐसा रूप भगवान विष्णु का, न भूतो न भविष्यति, इस टाइप का रूप, तो एक जो मैंने कहा एक ब्रेकिंग न्यूज़ जैसी बन गई थी पूरे ब्रह्मांड में। तो जब मुझे कृष्णधन प्रभु ने कहा कि इस वर्ष के नरसिंह चतुर्दशी में गौरांग प्रभु वो स्वीकृति दिए हैं आने के लिए, तो उसी प्रकार की ब्रेकिंग न्यूज़ मेरे लिए थी और मेरे ख्याल से आप सबके लिए भी होगी। काफ़ी अरसे बाद गौरांग प्रभु नासिक आ रहे हैं। थोड़ा सा संक्षिप्त रूप में जो इनका परिचय है, हालांकि साल दर साल इनका परिचय जो है उसमें वृद्धि होती जा रही है। तो हम सब जानते हैं कि इस्कॉन में तो इतनी बड़ी हस्ती हैं ही, इससे पहले गौरांग प्रभु वो आईआईटी क्रैक किए थे और वो भी उस ज़माने में, आज भी आईआईटी को यदि क्रैक कर लेता है तो ऐसा लगता है जैसे मानो चौरासी लाख योनि में दुर्लभ मनुष्य जीवन जिसको मिल जाए, इतना दुर्लभ आज भी है आईआईटी क्रैक करना। परंतु उस ज़माने में मेरे ख्याल से नाइन्टीज़ में इन्होंने आईआईटी क्रैक किया और इनके जितने कॉलीग सहपाठी उस समय के थे, बैचमेट्स थे, वो सब बड़े-बड़े पोजीशंस में, यूएस में, ऐसे ऐसे देशों में पहुंच चुके हैं, परंतु इन्होंने भी कम ख्याति प्राप्त नहीं की है। अब इस्कॉन में इतनी कम उम्र में, इतने कम समय में गौरांग प्रभु जीबीसी बन चुके हैं। और जो प्रभुपाद के इतने वरिष्ठ सन्यासी गुरु इत्यादि जो इतने वर्षों पश्चात जो जीबीसी बने हुए हैं, यहाँ पर इतनी कम उम्र में, जैसे मैंने कहा कि वो उस पद को उन्होंने अपने गुणों के द्वारा, अपनी काबिलियत के द्वारा उनको वो पद दिया गया है। आजकल हम देखते हैं कि इस्कॉन के कितने सारे प्रचारक सोशल मीडिया पर इतने प्रसिद्ध हैं, जैसे हमारे गौर गोपाल प्रभु, अमोघ लीला प्रभु इत्यादि। परंतु आप लोगों को जानकारी नहीं होगी कि इन सब के गुरु रहे हैं गौरांग प्रभु। और ये वो ज़माना था जब स्टार प्लस टीवी के ऊपर उस समय यूट्यूब वगैरह इतना कुछ नहीं था। स्टार प्लस पर आत्मा सीरियल में हमारे गौरांग प्रभु वो इतना प्रसिद्ध हो गए थे। मैंने अपने आंखों से ये अनुभव किया है कि हमारे राधा गोपीनाथ मंदिर में कुछ, अ, उत्तर भारत से कुछ एक परिवार गौरांग प्रभु बैठकर चैंटिंग कर रहे थे मंदिर में बैठकर, और मैं उनके पीछे था। तो कुछ परिवार आए और वो गौरांग प्रभु को देखे और आपस में वो लोग बोलते हैं खुसुर फुसुर कर रहे थे कि यही तो हैं वो, यही हैं वो जो स्टार प्लस सीरियल में आते हैं, ये यहाँ पर नीचे ज़मीन पर बैठे हुए हैं। तो, आ, उस समय गौरांग प्रभु जो इतने प्रसिद्ध थे, वो हरिदास प्रभु कर कर हैं प्रभुपाद के डिसाइपल, वो शूटिंग किया करते थे। तो एक बार जुहू में मैं भी था और वो हरिदास प्रभु वो जो शूटिंग कर रहे थे इनका, तो उन्होंने मुझे कहा ये जो आपके गौरांग प्रभु हैं ना, ये हमारे इस्कॉन के अमिताभ बच्चन हैं। सॉरी।
नरसिंह, नरसिंह चतुर्दशी का प्रोग्राम है बाबा।
तो, आ, हमारा परम सौभाग्य है कि इतनी बड़ी हस्ती, आ, गौरांग प्रभु, और जो इतने नम्र हैं, जो इतने सुलभ हैं, हम इतने सुलभता से इनसे हम, आ, कभी भी इनको न्योता देते हैं तो ये आ जाते हैं। और इनकी विशेषता जो इतने ये निपुण प्रवक्ता हैं, ये सब हम जानते हैं। मैंने अनुभव किया है, मैं जब, अ, शुरुआती दौर में इनके साथ था, इनके लॉकर के बगल में ही मेरा भी लॉकर था, तो उस समय हम सब ब्रह्मचारी, चाहे कोई भी उत्सव हो, राम, रामा, अपनी रामनवमी हो या फिर जन्माष्टमी हो, गौर पूर्णिमा हो, हर एक में प्रभु जी का जो, अ, प्रवचन होता था, उनकी जो कथा होती थी, वो सबसे अनोखी, सबसे विशेष होती थी। तो आइए हम सब अपना आभार व्यक्त करें, धन्यवाद दें गौरांग प्रभु को, इतने सुलभता से वो यहाँ पर स्वीकृति दिए आने के लिए और अपना संग देने के लिए। तीन बार जोरदार हरि बोल, हरि बोल, हरि बोल। श्रीमान गौरांग प्रभु की जय, श्रील प्रभुपाद की जय।
हरे कृष्ण। जय राधा माधव जय कुंज बिहारी।
जय राधा माधव जय कुंज बिहारी। जय गोपीजन वल्लभ जय गिरि वरधारी जय गिरिवरधारी। जय गिरिवरधारी जय गिरिवर जय गोपीजन वल्लभ जय गिरिवर धारी जय गिरिवर धारी। जय यशोदानन्दन जय ब्रज जन रञ्जन जय ब्रज जन रञ्जन। जय यशोदानन्दन जय ब्रज जन रञ्जन जय ब्रज जन रञ्जन। जय यमुना तीरावनचारी जय कुञ्ज बिहारी जय यमुना तीरवनचारी जय कुंज बिहारी। जय यमुना तीरवनचारी जय कुंज बिहारी। जय राधा माधव जय कुंज बिहारी। जय राधा माधव। जय राधा माधव जय कुंज बिहारी। जय गोपी जन वल्लभा जय गिरिवर धारी जय गिरिवर धारी। गोपी जन वल्लभा जय गिरिवर धारी। जय यशोदा नंदना जय ब्रज जन रंजना। जय ब्रज जन रंजना। जय ब्रज जन रंजना। जय यमुना तीरावनचारी जय कुंज बिहारी।
जयो यमुना तीरावनचारी जय कुंज बिहारी। जय राधा माधव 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 जय कुंज बिहारी। जय ओम विष्णुपाद परमहंस परिव्राजकाचार्य स्तोत्र श्री श्रीमद डिवाइन ग्रेस श्रील अभय चरणारविंद भक्ति वेदांत गोस्वामी महाराज श्रील प्रभुपाद की, इस्कॉन बीबीटी संस्थापक आचार्य श्रील प्रभुपाद की जय। ओम विष्णुपाद परमहंस परिव्राजकाचार्य अष्टोत्तर श्री श्रीमद डिवाइन ग्रेस श्रील भक्ति सिद्धांत सरस्वती ठाकुर प्रभुपाद की, अनंत कोटि वैष्णव वृंद की, नामाचार्य श्रील हरदास ठाकुर की। प्रेम से कहो श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासदि गौर भक्त वृंद की, श्री श्री राधा कृष्ण गोप गोपीनाथ श्याम कुंड राधा कुंड श्री गिरि गोवर्धन की, ब्रजभूमि श्री वृंदावन धाम की, पुरुषोत्तम क्षेत्र श्री जगन्नाथपुरी धाम की, नवद्वीप मायापुर धाम की, सिंहाचलम धाम की, गंगा माई जमुना माई की, भक्ति देवी तुलसी महारानी की, कलयुग पावन हरिनाम संकीर्तन की, हरे कृष्ण महामंत्र की, Srila Prabhupada transcendental book distribution की, जय नरसिंह देव आविर्भाव महामहोत्सव की, श्री श्री लक्ष्मी नरसिंह देव भगवान की, श्री श्री प्रहलाद नरसिंह देव भगवान की। Nitai Gaur Premanande. All glories to assembled devotees. All glories to assembled devotees. All glories to assembled devotees. All glories, all glories, all glories to Sri Guru and Sri Gauranga. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om अज्ञानतिमिरन्धस्य ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मिलितं येन तस्मै श्रीगुरवे नमः। नम ॐ विष्णुपादाय कृष्णप्रेष्ठाय भूतले श्रीमते भक्तिवेदान्त स्वामिन् इति नामिने। नमस्ते सरस्वती देवे गौरवाणी प्रचारिणे निर्विशेष शून्यवादी पाश्चात्य देश तारिणे। जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्त वृंद। हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। जय नरसिंहदेव भगवान की।
बहुत बहुत धन्यवाद शिक्षाष्टकम प्रभु, कृष्णधन प्रभु और नासिक के सभी भक्तगण। आज के इस नरसिंहदेव आविर्भाव महोत्सव में मुझे यहाँ पर सेवा का अवसर दिया। अभिषेक करते समय मन बड़ा प्रसन्न हुआ, क्योंकि अभी तक के जितने भी नरसिंह चतुर्दशी में मैंने अभिषेक किया है, सबसे भव्य उत्सव विग्रह नरसिंहदेव के यही अभी मैंने देखे हैं। श्रील प्रभुपाद जी इस्कॉन के आरंभ के दिनों में ही भगवान के सभी अवतारों में मुख्य रूप से तीन, जो कि कृष्ण, रामचंद्र और नरसिंहदेव, इन तीनों के ऊपर बल दिया। और आरंभ के दिनों में ही नरसिंह देव की आरती इस्कॉन के मंदिरों में कैसे शुरू हुई कि इस्कॉन के मंदिर कहीं पर तो आक्रमण हुआ और उस आक्रमण के प्रतिक्रिया में प्रभुपाद जी ने कहा, आप ये नरसिंह आरती गाइए। प्रभुपाद जी का 1968-69 में एक हार्ट अटैक टाइप का हो गया था। उसके बाद प्रभुपाद जी ने सबको कहा कि आप भगवान से प्रार्थना कीजिए, संरक्षण के लिए ये नरसिंह आरती गाइए। 66-67 में जब न्यूयॉर्क में प्रभुपाद जी 26 सेकेंड एवेन्यू में अपना लेक्चर सीरीज स्टार्ट कर दिए थे, तब उसके एक वर्ष के बाद उन्होंने नरसिंहदेव का फोटो वहाँ पर राखे रखा और भक्तों को बताया कि ये भगवान नरसिंहदेव हैं, भगवान श्री कृष्ण के ही स्वरूप हैं और भक्तों का संरक्षण करते हैं। अगले दिन जब प्रभुपाद 26 सेकेंड एवेन्यू में लेक्चर देने आए तो वो फोटो गायब था। तो प्रभुपाद ने पूछताछ किया कि फोटो कहाँ गया। सब एक दूसरे को देख रहे थे, किसी को पता नहीं पड़ा। फिर एक भक्त ऑल्टर के पीछे, प्रभुपाद के व्यासासन के पीछे जाकर उस फोटो को उठा के ले आए। प्रभुपाद ने कहा, ये ऑल्टर में रखा हुआ था, वो व्यासासन के पीछे कैसे चला गया? वो भक्त ने कहा, मैंने उसे ऑल्टर से उठा के रख दिया। प्रभुपाद ने कहा, क्यों? तो भक्त ने कहा, वो इतने डरावने लग रहे थे जिसको देख के मैं भी डर गई। मुझे लगा नए नए लोग आएंगे, घबरा के भाग जाएंगे, इसलिए मैं उसे छुपा दिया जिससे कि लोग न घबरा जाएं। तो प्रभुपाद जी ने कहा, जो प्रहलाद महाराज की तरह भगवान पर आश्रित होंगे, उन्हें भगवान नरसिंह देव से घबराने की कोई आवश्यकता नहीं। भगवान नरसिंह देव उनका संरक्षण करेंगे। नरसिंह देव प्रकट होते हैं आसुरी तत्व का विनाश करने, और आसुरी तत्व प्रकट होता है हृदय के भीतर अहंकार से। और इस अहंकार का दमन करने, इस अहंकार का विनाश करने भगवान नरसिंह देव आते हैं। क्योंकि हिरण्यकशिपु के जीवन में एक ही समस्या थी, एक ही प्रॉब्लम था, वो ये कि अपने आप को पूरे ब्रह्मांड का सर्वोच्च स्वामी मानता था और अन्य किसी को अपने से ऊपर स्वीकार नहीं कर सकता था। और इसलिए उस अहंकार का दमन करने भगवान को स्वयं प्रकट होना पड़ा। लेकिन प्रकट होने के लिए उन्हें एक कारण की आवश्यकता थी, और वो कारण बन गया जब हिरण्यकशिपु अपने ही पुत्र प्रहलाद के प्रति अत्याचार करने लगे, तब भगवान नरसिंहदेव प्रकट होते हैं। तो इसलिए सप्तम स्कंद में आज प्रातःकालीन सत्र में मैं कृष्ण बलराम मंदिर में श्रीमद् भागवतम की कथा सुनाया। उसमें आरंभ के कुछ चैप्टर्स मैंने कवर किए सप्तम स्कंद के, जहां सुबह मैंने समाप्त किया उसके आगे कथा को बढ़ाऊंगा हमारी शुद्धि के लिए। निर्वैराय प्रशांताय स्वसुताय महात्मने प्रहलादाय यदा दुर्ह्येत हनिष्येपि वरोर्जितम। सारे देवतागण हिरण्यकशिपु के भीषण तपस्या के पश्चात उनकी असीमित मात्रा में शक्ति प्राप्त करने के बाद पूरे ब्रह्मांड में जो अत्याचार की श्रृंखला आरंभ की, उस अत्याचार के अंतर्गत परेशान होकर भय से थरथर कांप के उनके समस्त जीवन का अस्त व्यस्त होता हुआ देखकर देवतागण लाचार, बेबस और निस्सहाय अवस्था में भगवान श्री विष्णु के पास आकर प्रार्थना करते हैं कि प्रभु आप प्रकट हो जाइए और हमारा संरक्षण कीजिए, इस हिरण्यकशिपु का दमन कीजिए। तो भगवान श्री विष्णु उस समय कहते हैं मैं अवश्य प्रकट होऊंगा, लेकिन कब? जब हिरण्यकशिपु अपराध की श्रृंखला आरंभ करेगा।
जब किसी वैष्णव भक्त के प्रति वो अत्याचार आरंभ करेगा, तब मैं अवश्य प्रकट हो जाऊँगा। तो देवतागण पूछते हैं कि भाई वो कब होगा? क्योंकि देवतागणों का तो दाना पानी बंद हो गया था। उनके मन में एक ही बात थी कि कब और कैसे हिरण्यकशिपु का वध हो। तो भगवान विष्णु उनको कहते हैं, हिरण्यकशिपु भले बहुत बड़ा असुर हो, लेकिन उनका एक पुत्र होगा जो कि महान वैष्णव होंगे। और उनके गुण क्या होंगे? निर्वैराय, उनका कोई शत्रु नहीं होगा। प्रशांताय, हर प्रकार के उद्वेग को सहन करने की क्षमता और शक्ति रखने वाले। इस जगत में कोई भी हलचल मचती है, पीड़ा होती है, कष्ट होता है, तो व्यक्ति के मन में सर्वप्रथम क्या बात आती है? मैं इस परिस्थिति को कैसे बदलूं? व्यक्ति अशांत हो जाता है और वो अपने परिस्थिति को बदलकर विचार करता है, कल्पना करता है कि मैं शांति की अनुभूति करूँगा। लेकिन भगवान के वैष्णव भक्त प्रशांत होते हैं, इस जगत की अशांति को अनुभव करते हुए सहन और पूरी तरह से उसे झेलने की क्षमता रखते हैं। मैं जब आश्रम में ज्वाइन हुआ था, 1993 की बात है, तो सबसे पहले मुझे सेवा दिया गया था किचन में। तो मैं किचन में गया तो उसके एक आध महीने बाद एक और नया ब्रह्मचारी ज्वाइन हुआ, उसको भी किचन में भेज दिया उन लोगों ने। ब्रह्मचारी हट्टा कट्टा था, तो मैं, मैंने कहा अच्छा चपाती बनाने काम आएगा, लगा दिया उसको रोटी बनाने में। एक सप्ताह के पास मेरे पास आके बोलता है वो, अरे मैं अपने गांव में खड़े होकर जब कथा करता हूँ पूरा गांव खड़ा हो जाता है, आप लोग मेरे टैलेंट को नहीं पहचाने। मैं इस्कॉन में आया था सनातन धर्म का प्रचार करने, चपाती बनाने नहीं। मैंने कहा मुझे क्यों कह रहे हो, मैं भी तो चपाती बना रहा हूं, मैं भी तो किचन में हूं। आप और मैं चर्चा करके क्या होगा, इंचार्ज को बताओ। वो कहता है नहीं नहीं, उनको बताएंगे तो लेक्चर देगा वो। मन हल्का कर रहा हूं बता के।
फिर एक तीन चार दिन और बीते, फिर आके वही सनातन धर्म का प्रचार करने आया, चपाती बनाने नहीं। दो हफ्ता हुआ, तीन हफ्ता हुआ, एक महीने के बाद बोरिया बिस्तर लेके आ गया, बोलता मैं जा रहा हूं। मैंने कहा जा रहे हो, अभी तो ज्वाइन हुए, क्यों जा रहे हो? टैलेंट नहीं पहचाना आपने, धर्म का प्रचार करने आया, चपाती बनाने बोल के निकल गया। दस साल बाद एक प्रोग्राम में मुझे मिला, भागा भागा मेरे पास आया, बोला मंदिर छोड़ के गया, शादी किया, शादी के बाद पत्नी को बैक पेन हो गया, घर पे रोज चपाती मैं ही बनाता। और उसका जो तत्व उन्होंने निकाला, थोड़ा सहन कर लेता तो अच्छा होता। आधुनिक शिक्षा में और सनातन धर्म की शिक्षा में यही सबसे बड़ा अंतर है। आधुनिक शिक्षा प्रणाली के अंतर्गत लोगों को प्रेरित किया जाता है, कोई समस्या हो दिमाग लगाओ, आइडिया लगाओ, समस्या का समाधान हो सकता है। लेकिन सनातन धर्म के अंतर्गत यह बताया गया कि हां प्रयास करो, लेकिन हर प्रकार का प्रयास जब विफल हो तो समझो कि कर्म के पांच अंगों में सबसे महत्वपूर्ण है ईश्वर। उनकी इच्छा के विपरीत और उनकी इच्छा के बिना, उनके अनुमति के बिना कुछ भी संभव नहीं। इसलिए यहां पर हिरण्यकशिपु भी उसी विचारधारा के थे। कर्म करो, फल को प्राप्त करो, भोग और ऐश्वर्य करो, सत्ता जमाओ। और उनकी बड़ी इच्छा थी, तीव्र इच्छा थी कि उनका बेटा भी वैसा ही बने। आज बैठकर हमारी कथा हो रही है नरसिंह देव की, हम लोग अभिषेक इसलिए कर रहे हैं क्योंकि पिता और बेटे में मतभेद हुआ। रामायण में भी घर के अंदर ही मतभेद हुआ, कैकेयी और दशरथ के बीच मतभेद हुआ। महाभारत में भी दुर्योधन धृतराष्ट्र एक और और युधिष्ठिर और पांडव दूसरी ओर, घर में ही मतभेद हुआ।
और हिरण्यकशिपु के घर में ही मतभेद हुआ। तो इसलिए समझना चाहिए कि हो सकता है लगे कि ये तो हम दो चार लोगों के बीच में मतभेद है, लेकिन दो लोगों के बीच का मतभेद भयावह परिणाम रख सकता है। करोड़ों करोड़ों लोग मारे गए मतभेद को लेके, इसलिए छोटी बात नहीं है। और मतभेद का उपज कहां से होता है? अहंकार, मिथ्या अभिमान, जो सबसे सूक्ष्म तत्व है, लेकिन सबसे स्थूल रूप से उसका प्रभाव हम जीवन में देखते हैं। तो भगवान विष्णु कहते हैं, निर्वैराय प्रशांताय स्वसुताय महात्मने। अरे हिरण्यकशिपु का पुत्र बड़ा महात्मा होगा। प्रहलादाय यदा द्रुह्येत, ऐसे प्रहलाद के प्रति जब हिरण्यकशिपु द्रोह करेंगे, हनिष्येपि वरोर्जितम। हां, ये बात सत्य है कि हिरण्यकशिपु को ब्रह्मा जी से, ब्रह्मांड के सर्वोच्च नागरिक ब्रह्मा जी, सभी अधिकृत संप्रदायों के प्रवर्तक मूल ब्रह्मा जी, उनसे हर प्रकार का आशीर्वाद और वरदान प्राप्त हुआ है। नांतर बहिर्दिवानक्तम अन्यस्मात् अपि चायुधै न भूमौ नाम्बरे मृत्युर् न मृगैर्न नरैरपि। हिरण्यकशिपु ने दिमाग लगा लगा के हर प्रकार का कंडीशन प्रस्तुत किया। उसे लगा हम अमर हो जाएंगे, हम मृत्यु के परे हो जाएंगे अगर ये सारे कंडीशंस हमने भगवान के सामने, ब्रह्मा जी के सामने प्रस्तुत किए। मेरी मृत्यु न घर के बाहर हो, न घर के अंदर हो, न आसमान में हो, न धरती पे हो, न किसी प्रकार के चौरासी लाख योनियों से जन्मे किसी व्यक्ति से हो, न किसी प्रकार के अस्त्र शस्त्र से हो। सारा कंडीशन लिख डाला। उसे लगा लाइफ इंश्योरेंस हो गया। उनको पता नहीं था कि भगवान उनसे अधिक तेज हैं, और इसलिए हिरण्यकशिपु को लगा केवल इन सभी कंडीशंस को प्रस्तुत करने मात्र से हम मृत्यु से परे हो जाएंगे। तो वास्तव में उनकी अभिलाषा श्रेष्ठ थी। क्या? अमर बनना।
लेकिन एक बहुत बड़ी समस्या थी, महान वैष्णवों में और असुरों में अभिलाषा वही होती है कि हम सनातन जीवन को प्राप्त करें, लेकिन असुर इसी वर्तमान शरीर में अमर होना चाहते हैं, ये शरीर को बदलना नहीं चाहते, इसी शरीर में कायम रहना चाहते हैं, और इसलिए वो आसुरी वृत्ति है। और वैष्णव अमर होना चाहते हैं किसमें? भगवान की सनातन सेवा करते हुए, सनातन धाम में। और इसलिए ये भगवान के वैष्णव भक्तों में और असुरों में अंतर है। हिरण्यकशिपु यही मार खा गए। तो उन्होंने प्रहलाद महाराज के विषय में सोचा कि मेरा पुत्र है, जैसा प्रशिक्षण दूंगा वैसा ही करेगा। भगवान ने तो इन सबको बता दिया कि भाई जब अपराध होगा तब मैं प्रकट हो जाऊंगा। और इसलिए श्रीपाद रामानुजाचार्य बताते हैं कि अलग-अलग प्रकार के अपराध होते हैं। उनमें एक है जन्म निरूपण, किसी के जन्म के आधार पर उनके प्रति अपराध करना। वर्तन निरूपण, किसी प्रकार के कार्य प्रणाली में कोई लगा हो उसके आधार पर अपराध करना। अव्यय निरूपण, उनके शारीरिक ऊपर नीचे देखकर, उनकी कोई त्रुटियों को देखकर उसके प्रति अपराध करना। आलस्य निरूपण, भक्त के अपने प्रमुख गुण होते हैं और कुछ गौण परोक्ष गुण होते हैं। भक्ति विनोद ठाकुर कहते हैं कि भक्त का प्रमुख गुण क्या है कि वो भगवान के चरणों में आश्रित है, भगवान के चरणों में आश्रय लिया है। गौण लक्षण क्या है? वो कैसे उठता है, बैठता है, बोली क्या है, खाता कैसे है, इत्यादि उनके स्वभाव संबंधित गतिविधियों को देखकर अगर हम मूल्यांकन करें ये भक्त ऐसा है, तो वो गौण लक्षण के आधार पर हमने निष्कर्ष निकाला। कई वर्ष पहले हम लोग वृंदावन की यात्रा में थे। 2008 की बात है। परम पूज्य राधानाथ महाराज हम लोग सभी को गोवर्धन लेके गए। गोवर्धन में सबको कहा कि सभी भक्त लोग अपना अपना भोग बनाएंगे।
सब लोगों के लिए चूल्हा तैयार किया गया। चूल्हे पे सबने भोग बनाया, हजारों भक्तों ने मिलके भोग बनाया। प्रचुर मात्रा में भोग की सामग्री तैयार हो गई। वो सारी भोग की सामग्री आकर गोवर्धन गिरिराज के सामने प्रस्तुत कर दिया और गिरिराज जी का अभिषेक किया, भोग लगा। लेकिन इतने प्रचुर मात्रा में उस भोग की सामग्री को देखकर मेरे मन में चिंता थी कि इसको खाएगा कौन, बटेगा कैसे। और मैं सोच रहा था कि प्रोग्राम के बाद इनको बुलाएंगे, उनको बुलाएंगे, जो यहाँ पर परिक्रमा कर रहे हैं उनको रोक कर जबरदस्ती खिलाना पड़ेगा, तब जाके खाली होगा। लेकिन मैंने अपने वैष्णव एसोसिएशन के पावर को अंडर एस्टिमेट किया था। जैसे ही प्रसाद डिस्ट्रीब्यूशन शुरू हुआ, हमने भी बनाया था प्रसाद, फिर भक्त लोगों ने भी तैयार किया था, एक घंटे के अंदर सब खत्म, कुछ भी नहीं बचा। फिर अचानक एक हमारे उस प्रोग्राम में सहायक एक व्यक्ति आए थे, उनको देने के लिए मैं एक मटका ढूंढ रहा था। मटके बहुत हजारों की संख्या में मटके भोग में लगे थे। मैं एक मटका ढूंढ रहा था, जो भी मटका, मटके तो बहुत मिले, सब खाली और पूरा साफ किया हुआ। खोजते खोजते मैं परेशान हो गया, बोले यार एक डेढ़ घंटे में कैसे साफ कर दिया, क्या वैष्णव संघ की शक्ति है। तब मैंने देखा एक भक्त बैठा हुआ है, थाली है उसके सामने और थाली के चारों तरफ दस बारह मटके रखे हुए हैं। खुद ही गिरिराज लग रहे थे। आराम से बैठकर बड़ा प्रार्थना करते हुए तैयारी कर रहे थे। मैं उनके पास आके सबसे पहले मेरे मन में क्या आया, कितना खा रहा है यार। तो मैंने बोला, जब उसका प्रेयर वेयर हो गया, आंख खोला तो मैं खड़ा था सामने, बोला थोड़ा डिस्टर्ब हो गया कि मेरी समाधि में कौन ब्रेक कर रहा है। मैंने कहा ये सब खा जाओगे क्या, ये सब खा लोगे? वो मुझे देख के बोलता वो मेरा प्रॉब्लम है, आपका क्या प्रॉब्लम है? मैंने कहा नहीं नहीं, कोई मेरे को कोई प्रॉब्लम नहीं है, मेरे को केवल एक मटका चाहिए था किसी को देने। तो बोला ऐसा बोलो ना, मेरे कैपेसिटी को डाउट मत करो। और वो मटका दे दिया।
तो कभी-कभी हम किसी के स्वभाव को, आदान प्रदान को, भाषा को, परिवार को, इन सभी को देखकर एक निष्कर्ष निकालते हैं। वो अपराध की श्रेणी में आता है। उसी प्रकार हिरण्यकशिपु को भी लग रहा था, मैं असुर और ये मेरा पुत्र, इसे भी असुर होना चाहिए। जैसी मेरी विचारधारा है, इसकी विचारधारा को भी वैसा ही मेल खाना चाहिए। प्रॉब्लम यहीं से शुरू हो गया। तो हिरण्यकशिपु ने अपने पुत्र प्रहलाद को शंड और अमर के विद्यालय में भेजा शिक्षा प्राप्त करने। हर माता-पिता के मन में बड़ी चिंता रहती है, हमारे बच्चे शिक्षित हों, अच्छी शिक्षा प्राप्त करें, अच्छे स्कूल कॉलेज में जाएं, एक काबिल व्यक्ति बने। और हिरण्यकशिपु के मन में भी यही विचार था। सनातन धर्म के संप्रदाय के अंतर्गत शिक्षा प्रणाली इस तरह बनी हुई थी कि हर विद्यार्थी को सामर्थ्यवान और चरित्रवान बनाया जाता था। लेकिन आधुनिक शिक्षा प्रणाली के अंतर्गत हर माता-पिता के मन में सबसे बड़ा जो विचार वो यही कि ये सामर्थ्यवान बने और अपना आर्थिक विकास कर ले, कहीं ना कहीं एम्प्लॉयमेंट मिल जाए। और इसलिए पूरे शिक्षा प्रणाली के अंतर्गत आर्थिक विकास पर बल है, उनके चारित्रिक विकास के ऊपर नहीं। हिरण्यकशिपु का वही सिस्टम था कि प्रहलाद सामर्थ्यवान बने, दूसरों पे शासन करने के योग्य बने, और इसलिए उन्होंने चुन के रखा था दो अव्वल दर्जे के असुरों को शिक्षा देने में श्रेष्ठ, शंड और अमर्क। उस समय का सबसे टॉप मोस्ट इंस्टीट्यूशन उनका ही था। शंड और अमर्क के यूनिवर्सिटी में घुसने के लिए बड़ा हाई रैंक लाना पड़ता था। जो न ला पाए बड़ी मात्रा में कैपिटेशन फीस देना पड़ता था।
लेकिन एक ट्रस्टी कोटे में प्रहलाद को मिल गया होगा। हिरण्यकशिपु के ही पुत्र थे। सब असुरों के पुत्रों को एक साथ वहाँ शिक्षा दी जा रही थी। तो हिरण्यकशिपु कुछ समय के पश्चात विचार करते हैं कि वे मेरा बेटा भी क्या सीखा होगा। तो प्रहलाद को बुलाया और अपने गोद पे बिठा के पूछते हैं, बेटा आप बहुत समय से शिक्षा ग्रहण कर रहे हो और बड़ा आलिंगन करके नर्स अपने हिरण्यकशिपु के आँखों से वास्तविक अश्रुधारा टपक रहे थे। प्रहलाद के केश को वो अभिषिक्त कर रहे थे और ये कृत्रिम नहीं था, आर्टिफिशियल नहीं था, ये सही था, ये नेचुरल उनके भाव से प्रकट हो रहा था। अर्थात हिरण्यकशिपु के मन में अपने पुत्र प्रहलाद के प्रति वास्तविक स्वाभाविक अनुराग था, स्नेह था, वात्सल्य था। कब तक? जब तक मतभेद न हो। तो यहाँ तक अगर दृश्य देखेंगे तो लगेगा कि पूरे ब्रह्मांड में अगर हिरण्यकशिपु किसी से स्नेह करता हो, प्रेम करता हो, वो प्रहलाद है। प्रहलाद से अधिक तो उनके प्रति हृदय में किसी के प्रति भावना ही नहीं, ऐसा लगेगा। क्योंकि अब तक उनके अहंकार को किसी ने ललकारा नहीं। जब हिरण्यकशिपु पूछते हैं, प्रहलाद आपने सबसे श्रेष्ठ बात क्या सीखी? तब प्रहलाद महाराज कहते हैं, मतिर्न कृष्णे परतः स्वतो वा मितोभिपद्येत गृहव्रतानाम अदांत गोभिर विशतां तमिस्रम पुनः पुनश्चर्वित चर्वणानाम। कहते हैं, पिताजी नहीं बोलते, अरे असुरों में श्रेष्ठ, मतिर्न कृष्णे परतः स्वतो वा, आप जैसे लोगों को न स्वयं अपनी बुद्धि से न दूसरे आपको प्रचार करके आपकी बुद्धि बदल सकते हैं। क्योंकि जगत में कुछ लोगों ने ठान ली है, व्रत लिया है। क्या व्रत लिया है? चाहे कुछ भी हो जाए हम नरक में ही जाएँगे।
जगत की कोई भी शक्ति को हम नरक में जाने से नहीं रोक सकते हमको, चाहे किसी भी शक्ति को खड़ा कर दो, हम तो नरक में जाके ही रहेंगे। व्रत लेके रखा है, क्योंकि इंद्रियाँ अनियंत्रित है, वो अपने प्रयास से, दूसरों के प्रयास से अपनी इंद्रियों को नियंत्रित नहीं कर सकते, अपनी आदतों को नहीं बदल सकते, चाहे सब लोग उनके पीछे लग जाएँ तो भी। और इसलिए रूप और सनातन महाप्रभु के सामने जब करबद्ध निवेदन करते हैं, अपने हृदय के भावनाओं को प्रकट करते हैं, विनम्रता पूर्वक प्रार्थना करते हैं, कहते हैं, मोर कर्म मोर हाथे गोलाए बांधिया, कुविषय विष्ठा गर्थे दिया छे फैलाइया। हमारी अनियंत्रित इंद्रियों के कारण हम इंद्र तृप्ति के दलदल में धंसते चले गए। वामन ये छे चाँद धोरिते चाहे कोरे, तैछे ei वांछा मोरे उठाए अंतरे। इसलिए हम लोगों के लिए दूसरा कोई आशा नहीं, एकमात्र आशा की किरण है, हे प्रभु आपकी कृपा की किरणें हमें स्पर्श करें, अन्यथा यह संभव नहीं। क्योंकि जब व्यक्ति इंद्र तृप्ति के जंजीरों में, जंजाल में फंस जाता है, केवल भगवान और भगवान के वैष्णव भक्त उनको बचा सकते हैं। आईआईटी में बहुत स्टार्टिंग के दिनों में जब मैं जब भक्ति रसामृत महाराज का लेक्चर सुना, तो उन्होंने जगाए और मधाई का उदाहरण दिया और कहा कि जगाए और मधाई इतने बड़े पापी थे, जब वो लोग भक्त बन गए पूरा बंगाल भक्त बन गया। ये सुन के मुझे लगा कि भाई मैं भी अपने हॉस्टल का सबसे बड़ा पापी को लेके आ जाता हूँ। इस्कॉन के प्रोग्राम में अगर वो भक्त बन गया, उसने दारू पीना छोड़ दिया, पूरा हॉस्टल डिवोटी बन जाएगा। प्रचार का सबसे बेस्ट आइडिया है। गया मैं हॉस्टल में और अपने एक मित्र था जो दिन रात लगा रहता था पीने में, उसको जाके बोला कि ये शनिवार को प्रोग्राम है, चलो। वो कहता है कौन सा प्रोग्राम? मैंने कहा गीता का लेक्चर है। वो बोलता है पिया हुआ है क्या तू, किसको बुला रहे हो, मुझे जानते नहीं मैं कौन हूँ? मैंने कहा अरे हर पापी का भविष्य होता है, चलो तो। वो कहता है एक शर्त पे आऊँगा, बोतल लेके चलूँगा, गीता के लेक्चर में बोतल लेके बैठूँगा, इस्कॉन अलाउ करेगा क्या? उसको लगा मैं छोड़ दूँगा। तो मैंने सोचा मंदिर फोन करके पूछता हूँ। पहली बार किसी को बुला रहा था, उसने ऐसा उत्तर दिया कि भाई मेरा एक दोस्त बोतल लेके आएगा लेक्चर में, चलेगा क्या? मुझे लगा मंदिर वाले बोलेंगे तुम भी मत आओ।
ऐसे गए गुजरे लोग नहीं चाहिए हमको। तो मैंने कहा चलो भाई, पहली बार किसी को हिम्मत करके बुलाया है, बुला ले, चलो चलो बोतल लेके चलो। शनिवार के दिन आया, बोतल लेके चला, आधा पी गया था। साधना पक्की थी उसकी, लग जाता था सुबह से ही। प्रोग्राम में अंदर घुसते घुसते मैंने कहा भाई यहाँ तक बोतल लेके आ, अंदर मत लेके चलो, दीवार के ऊपर जो दरवाजा है उसके ऊपर जगह है वहां रख दो। वो कहता है इस्कॉन वाला पी तो नहीं जाएगा। मैंने कहा यार ये लोग तो चाय कॉफी तक नहीं पीते, ये क्या पिएंगे, चलो अंदर। और मेरी भी शर्त है अंदर जाके मुंह मत खोलना, बदबू आएगी, सब लोग समझ जाएंगे और फिर मुझे गाली मिलेगी, चुपचाप बैठना, ठीक है? कहता हाँ बैठूंगा, लेकिन लास्ट में खाना मिलेगा ना? हमने कहा वो मिलेगा, लेकिन चुपचाप बैठो। अंदर गए, वो बैठा, मैं भी बैठा। महाराज खुश हो गए, नया आदमी आया। उसको देख के बोले नाम क्या है तेरा? मैंने आंसर दिया। फिर पूछे कौन से ईयर में हो? मैंने आंसर दिया। कौन से ब्रांच में हो? मैंने आंसर दिया। बोले यार ये क्या हो रहा है, प्रश्न इसको पूछ रहा हूं, आंसर ये दे रहा। मैं समझ गया, मैं बोला महाराज जी ये मेरा दोस्त बहुत शर्माता है। तो बोले अच्छा अच्छा कोई बात नहीं। लेक्चर शुरू किया, लेक्चर के बीच में वो बेचैन होकर मुझे बोलता है कब तक बोलेंगे ये? मैंने कहा भाई इस्कॉन में लास्ट में खिलाते हैं, सुनाने के बाद, फिलॉसफी पिलाने के बाद फिर खिलाते हैं। तो उसने कहा यार, बेचैन होके बाहर गया, बचा हुआ दारू खत्म करके आया। सोचो आदत कैसी होती है, एक घंटा वो नहीं रुक पाया। फिर प्रोग्राम के अंत में महाराज बोले माला लोगे क्या? वो बोलता है हाँ लूंगा। मैंने कहा अरे पागल है क्या, माला करेगा क्या? बोले मेरे को पूछा है भाई। माला गले में लगाया, मिरर में देख के बोलता है स्मार्ट लग रहा हूं। फिर माला लेके गए हॉस्टल में, एक हाथ में माला एक हाथ में बोतल, बोलता मैं इस्कॉन ज्वाइन हो गया हूं। एक हफ्ता लगा मुझे माला वापस लेने, और हाल ही का बता रहा हूं आज तक बोतल नहीं छूटा है। तो इसलिए प्रहलाद महाराज हिरण्यकशिपु को कह रहे हैं, मितो अभिपत्येत ग्रह व्रतानाम मतिर्न कृष्णे परतः स्वतो वा। ऐसा नहीं कि दूसरा कोई उसको सुना दे तो मान जाएगा। जिसने व्रत ले लिया कि मैं नहीं सुधरूंगा, चाहे कुछ भी हो, नहीं सुधरेंगे। अदांत गोभीर, क्यों? इंद्रियाँ अनियंत्रित हैं, इसलिए। विशताम तमिश्रम पुनः पुनः चर्वित चर्वणाना, है कि नहीं? तो ये प्रहलाद महाराज का वक्तव्य था। तो हिरण्यकशिपु बड़े क्रोधित हुए और क्रोधित होकर उन्होंने तुरंत अपने दो टीचरों को पकड़ा, क्योंकि उनको लगा यही रेस्पॉन्सिबल है, क्या सिलेबस में सिखा रहे हैं। शंड और अमर को देख के कहते हैं, ब्रह्म बंधो किमेतत्ते, ये क्या चल रहा है, आप इनको क्या सिखा रहे हो? आप जो सिखा रहे हो असारम ताम अनादृत्य दुर्मते, मेरा ही अनादर करते हुए मुझे ही क्या क्या सुना रहा है। विपक्ष श्रेयसादत, लगता है विपक्षी दल का आश्रय लिया है इन्होंने। वो वाला श्लोक कौन सा है? वृंदावन वनम गतो यत हरिमाश्रयत तत्साधु मन्ये, ये वाला पहले सुनाते हैं। तत्साधु मन्ये सुर वर्य देहिनाम सदा समुद्विग्न धियाम असत गृहात। तो इसको सुनकर हिरण्यकशिपु बौखला जाते हैं और कहते हैं, ये क्या विपक्षम श्रेयसासत, आपका पुत्र ने विष्णु के कुछ भक्तों का आश्रय लिया है, ऐसा प्रतीत हो रहा है। अरे भैया, आप लोग स्कूल कॉलेज चला रहे हो, देखो कि विष्णु के भक्त लोग यहाँ ना मंडराएँ, बड़े खतरनाक होते हैं, चुपचाप घुसाएँगे और हो सकता है वेश बदल के भी आ सकते हैं, सावधान रहो। शंड और अमरक बोलते हैं, अरे कोई चांस ही नहीं है, ऐसा कोई आया ही नहीं, कोई सिखाया ही नहीं, हम कह रहे हैं। बोले अब ये कहाँ से सीखा फिर? तो प्रभुपाद जी तात्पर्य में लिखते हैं कि भौतिकवादी और जो आसुरी वृत्ति के लोग होते हैं वो लोग किसी भी कृष्ण भक्ति के सुगंध मात्र से घबरा जाते हैं। उनको लगता है ये व्यक्ति बदल जाएगा। और देखा गया है कोई भी जवान व्यक्ति किसी भी मंदिर में जाए तो माता-पिता ऑब्जेक्शन नहीं लेते हैं, लेकिन जब बोले इस्कॉन मंदिर जा रहा हूँ, बोलते बेटा बच के रहे, क्योंकि वहाँ पर यद गत्वा न निवर्तन्ते। जाने पर व्यक्ति वापस नहीं आता, मतलब घर पे आ जाएगा लेकिन बदल के आएगा। खाना पीना सब कुछ बदल जाता है उसका। आज पूरे विश्व में 800 करोड़ की जनता है। विश्व की जनसंख्या कितनी है? 800 करोड़। 50 करोड़ भी शाकाहारी नहीं है। साढ़े सात सौ करोड़ विश्व के ऐसे हैं लोग, जब तक पशु की हत्या करके उसका मांस और उसका रक्त नहीं पीते, रात को नींद नहीं आती। ऐसे भयावह कलयुग में हम लोग जी रहे हैं। उसमें हम लोग बोलते हैं शाकाहारी क्या, कांदा लहसुन भी नहीं, तो उसमें और उसका 50 करोड़ का 90% निकल जाता है। फिर बोलते हैं चाय कॉफी भी नहीं, तो फिर इतने ही बचते हैं। एक प्रोग्राम में मैं कीर्तन कर रहा था, सामने एक सज्जन बैठे हुए थे, कीर्तन में ताली ही नहीं बजा रहे थे। हम सब कीर्तन करें वो ध्यान में, मैं बोला ताली बजाओ, अरे बजाओ भाई। तो प्रोग्राम के बाद प्रसाद हो गया, प्रसाद के बाद मैं देखा वो कोने में खड़े होके हाथ में तंबाकू लिए जोर जोर से ताली बजा रहे। मैंने कहा यार कीर्तन में बजाने बोला इतना नखरा किया, अभी क्या उत्साह के साथ बज रहा है, तंबाकू आ गया इतना जोर से। बोले प्रभु ये तंबाकू नहीं है। मैंने बोला नहीं है तो क्या है? बोले संजीवनी बूटी है। यार ये कहाँ से आ गया? बोले बचपन में मेरे दादाजी मुझे रामायण सुनाते थे और बीच बीच में ये करते थे, मैं पूछता था ये क्या है, तो बोला अरे हनुमान जी लेके आए, लक्ष्मण सूंघ के झटका खा के उठे। ये भारत की विशेषता है। इंद्र तृप्ति के साथ थोड़ा शास्त्रिक परपोर्ट्स भी लग जाता है। तो आपको लगता होगा इतने लोगों को देख के कि पूरी दुनिया ऐसी ही है। अरे नहीं भैया, बहुत कठिन है आदतों को बदलना, बहुत लगभग असंभव है।
तो याद रखना हमेशा, जो भक्ति में उतरा है वो सबसे विरल है, सबसे रेयर है, इतनी जल्दी नहीं मिलते। हाँ, मंदिर खचाखच भरा हुआ, इसका मतलब नहीं पूरी दुनिया ऐसी है। तो हिरण्यकशिपु को लग रहा था इसको क्या हो गया, पागल हो गया। एक कॉलेज के स्टूडेंट को मैं प्रसाद दे रहा था, वो बोलता नहीं लूंगा नहीं लूंगा। मैंने कहा यार प्रसाद मना कर रहा है, पहला आदमी देखा, गीता मना करता हुआ तो देखा है, प्रसाद मना कर रहा है, पागल हो गया क्या, प्रसाद क्यों मना कर रहा है? बोले मुझे डर लगता है मेरा भी हेयर स्टाइल आपके जैसा हो जाएगा। कई लोग बोलते, आप लोग कुछ मिलाते हो इसमें। अरे भाई, भगवान को जब भोग लगा तो प्रसाद बनता है। उस प्रसाद के विषय में चैतन्य महाप्रभु कहते हैं कि भैया हम लोग मंदिर इसलिए नहीं चलाते कि आप लोग सब आके मंदिर में भर्ती हो जाओ। हम लोग मंदिर इसलिए चलाते हैं कि मंदिर में आकर शिक्षा प्राप्त करके, चरित्र प्राप्त करके आप अपने घरों को मंदिर बनाओ। और प्रैक्टिकल बात है, आप लोग बोलो भी कि हम मंदिर में रहेंगे, जगह कहाँ है अपने पास? तो इसलिए महाप्रभु कहते हैं अद्वैताचार्य घर में जाकर इतना विशाल मात्रा में भोग लगा हुआ उसको देखकर प्रफुल्लित मन के साथ महाप्रभु कहते हैं, ऐछे अन्न जे कृष्णा के कोराए भोजन, जन्मे जन्मे शिरे धरो ताहर चरण। चैतन्य महाप्रभु कहते हैं आप लोग जो गृहस्थ में हो कभी ये मत सोचो कि भक्ति करना कठिन है, भक्ति करना बड़ा आसान है। आपको घर नहीं बदलना, संपत्ति नहीं बदलनी, परिवार के संबंधों को नहीं बदलना है, आपको केवल अपनी आदतों को बदलना है। घर पे तो भोजन बनेगा ही, वो भोजन बिना कांदा और लहसुन के प्रेम से भगवान को भोग लगो। चैतन्य महाप्रभु कहते जो घर पर बने हुए भोजन को भगवान को भोग लगाता है, ऐछे अन्न जे कृष्णा के कराए भोजन, जो कृष्ण को पहले भोजन कराता है अपने भोजन से पहले, जन्मे जन्मे शिरे धरो ताहार चरण। महाप्रभु कहते हैं ऐसे गृहस्थ लोगों के चरणों को मैं अपने मस्तक पर जन्म जन्मांतर के लिए धारण करता हूं। केवल इतना सा सरल सा कार्य करने पर भगवान कितने कृतज्ञ हो जाते हैं।
घरे कृष्ण भजी मोरे कोर आशीर्वादे, नीलाचल आसी जेना तुम्हार प्रसादे। चैतन्य महाप्रभु सार्वभौम भट्टाचार्य कहते हैं, भट्टाचार्य आप आशीर्वाद दीजिए, मैं दक्षिण भारत की यात्रा करके तीर्थ यात्रा के बाद नीलाचल पुनः लौट के आऊं। प्रभुपाद जी तात्पर्य में लिखते हैं, अरे क्या अचरज की बात है, संन्यासी गृहस्थ को आशीर्वाद देने चाहिए, यहां पर संन्यासी गृहस्थ से आशीर्वाद मांग रहे हैं। फिर प्रभुपाद जी तात्पर्य में लिखते हैं, श्री चैतन्य महाप्रभु ने समाज में तीन बातों का वितरण किया, कृष्ण नाम, कृष्ण कथा और कृष्ण प्रसाद। जो व्यक्ति अपने घर के चार दीवारी के अंतर्गत कृष्ण नाम, कृष्ण कथा और कृष्ण प्रसाद का वितरण करना आरंभ करे, उस व्यक्ति का घर घर नहीं मंदिर बन जाता है और ऐसा भक्त किसी सन्यासी से भी कम नहीं। तो यही बात हिरण्यकशिपु और प्रहलाद महाराज के घर में भी चल रही थी। हिरण्यकशिपु को चाह के मन में विचार था कि मेरा पुत्र प्रहलाद मेरे जैसा ही महत्वाकांक्षी बने, राजनीति में अव्वल बने, जन सामान्य के ऊपर अत्याचार करने में श्रेष्ठ बने, तन मन धन से दूसरों का शोषण करने में निपुण बने। ऐसे पुत्र को पाकर मैं गर्वान्वित होऊंगा। ये हिरण्यकशिपु की महत्वाकांक्षा थी। और प्रहलाद बोल रहे हैं, वनम गतो यत हरिम आश्रयेत, हरि का आश्रय लो। तो इसलिए हिरण्यकशिपु ने शंड और अमर को कहा, कोई भक्त लोग आकर प्रचार कर रहे हैं, ब्रेन वॉशिंग चल रहा है, बैन कर दो इन लोगों को, अंदर ना आने पाए। और ये मत सोचना हमेशा सैफरन में ही आएंगे, ये लोग तो पैंट शर्ट में भी घुस जाएंगे, किसी भी वेश में घुस जाएंगे, इसलिए सावधान रहना।
शंड और अमर प्रहलाद को लेके गए, डंडा दिखा के धमकाया और बोला, अरे प्रहलाद, इतना कुछ शिक्षा देने के बाद जब हमारे सार्थकता की कसौटी थी उस समय सम्राट के सामने आपने हमारा अपमान करवा दिया। किसने सिखाया तुमको ये? हमने तो आपको नहीं सिखाया, कहां से शिक्षा ली? ये बहकी बहकी बातें आपने कहां से उठाई? तब प्रहलाद बड़े प्रेम से कहते हैं कि भाई, वही व्यक्ति जो आपको ज्ञान दे रहे हैं, बल दे रहे हैं, वही हमको भी दे रहे हैं। और फिर कह रहे हैं वही भगवान श्री विष्णु वो चुंबक की तरह हैं और हमारी चेतना लोहे की तरह है। स्वयं आकर्ष सन्निधौ न तथा भिद्यते चेतस चक्र पाणेर यदृच्छया। जैसे चुंबक के प्रति लोहा अपने आप आकर्षित हो जाता है, वैसे ही शुद्ध जीव कृष्ण के प्रति आकर्षित हो जाता है। लेकिन लोहे के ऊपर अगर किसी न किसी प्रकार से प्रदूषण हो, वो चुंबक के प्रति आकर्षित नहीं होगा। उसी प्रकार जब जीव की चेतना काम, क्रोध, लोभ इत्यादि के द्वारा आवृत हो, अहंकार से आवृत हो, वो श्री कृष्ण के श्रेष्ठता के प्रति आकर्षित नहीं होगा। अर्थात शंड और अमर को कह रहे हैं, आप मुझे पूछ रहे हो मैं आकर्षित कैसे हो रहा हूं? अरे भाई, हम स्वस्थ चेतना के अवस्था में हैं, आप बीमार अवस्था में हो। इसको सुनकर शंड और अमर्क बड़ा क्रोधित हो गए। एक तो पांच वर्ष का बालक इतना उद्दंड कि तर्क वितर्क के साथ हमको ही सिखा रहा है। डंडा उठाया और कहने लगे, दैतेय चंदन वने, ये चंदन के वन में प्रहलाद महाराज ऐसी कुल्हाड़ी की तरह आ गया और ये भगवान विष्णु इस प्रहलाद को हैंडल बनाकर हम सबको समाप्त करेंगे ऐसा लग रहा है। और तब उन लोगों ने सोचा, प्रहलाद को कुछ समय और हम लोग इसी शिक्षा प्रणाली में रखते हैं, सुधर जाएगा। और कई बार लोगों को ऐसे ही लगता है कि जो भक्ति की बातें करते हैं वो बहके हुए हैं।
एक हमारे ब्रह्मचारी मंदिर में ज्वाइन हुए, उनके पिताजी आके झगड़ा करने लगे, बोलने लगे कि भाई मेरा पुत्र इस उम्र में क्यों ज्वाइन हो गया, जब वो मेरे उम्र का होगा तब ज्वाइन होना चाहिए। तो प्रेसिडेंट बोले पुत्र को जाने दो, आप आ जाइए। पिताजी घबरा गए, बोले घर पे पूछ के बताता हूं। अगले दिन आके बोले पुत्र को ही रहने दो। तो गिरिराज महाराज जब ज्वाइन हुए तो उनके पिताजी आके बोले प्रभुपाद को ब्लैंक चेक लो, इसको छोड़ दो। गिरिराज महाराज प्रभुपाद को बोले चेक भी रखो और मुझे भी रखो। प्रभुपाद बोले नहीं नहीं आप जाइए। घर पे चले गए। उनके माता पिता ने एक साइकेट्रिस्ट को लाया और वो साइकेट्रिस्ट उनको एक कमरे में लेके जाकर प्रश्न पूछने लगे, आपके लाइफ में प्रॉब्लम क्या है? तो गिरिराज महाराज बोले जन्म मृत्यु जरा व्याधि। फिर दूसरा प्रश्न किया, उसका भी उत्तर गीता का श्लोक। तीसरा प्रश्न फिर गीता का श्लोक। आधे घंटे में साइकेट्रिस्ट भागे हुए बाहर निकले और गिरिराज महाराज के माता पिता के पास आके बोलते हैं अगर मैं आधा घंटा और आपके पुत्र के साथ रहूंगा मैं हरे कृष्णा बन जाऊंगा। और बोले your son is permanently infected. तो वास्तव में लोग कहते हैं आप लोग इतना प्रचार कर करके लोगों के दिमाग में ये सब भर देते हो। अरे प्रश्न उठता है, अगर गीता और भागवत दिमाग में नहीं उतारो तो इंटरनेट और व्हाट्सएप में बैठ बैठ कर दिन भर दिमाग को क्या ठंडा कर रहे हो? तो इसीलिए ये सत्संग में आकर जो ज्ञान की प्राप्ति आपको हो रही है, करोड़ों करोड़ों जन्मों के तपस्या और पुण्य के बाद आपको यह सौभाग्य प्राप्त हो रहा है कि नासिक में बैठे बैठे आपको प्रति सप्ताह शिक्षाष्टकम प्रभु और कृष्णधन प्रभु जैसे प्रचारक कथा पिला रहे हैं। आम भी नहीं खिला रहे हैं, आम की गुठली उठली निकाल कर पूरा रस निचोड़ कर आम रस को ठंडा करके पिला रहे हैं। ये कोई सामान्य बात नहीं है, ऑर्डिनरी मत मानना भैया, बहुत दुर्लभ है, बहुत विरले है। करोड़ों करोड़ों जन्मों के बाद ये प्राप्त होता है सौभाग्य।
इसलिए कविराज गोस्वामी कहते हैं, शेषलीलार सूत्रगण करी किच्छु विवरण, इहा विस्तारिते चित्त होए। ना देखिए आयु शेष विस्तारी बालीला शेष, यदि महाप्रभुर कृपा होए। कविराज गोस्वामी कहते हैं, भाई जो आप लोगों के पास है वो मेरे पास नहीं। वो क्या? मैं पिचानवे वर्ष का हो गया हूँ, चैतन्य चरितामृत लिख रहा हूँ, मेरे पास क्या नहीं है? समय। समय की पूंजी मेरे पास नहीं। You are taking time for granted. I don't know whether I will wake up tomorrow. शेषलीलार सूत्रगण, इसलिए मध्य लीला के आरंभ में ही मैं अंतलीला का भी परिचय दे रहा हूँ। करी किच्छु विवरण इहा विस्तारित चित्त होए, क्योंकि मेरे मन में है कि अगर बाई चांस मध्य लीला लिखते लिखते मेरा देहांत हो गया तो भविष्य की पीढ़ियाँ महाप्रभु की अंतलीला का परिचय भी नहीं प्राप्त कर पाएँगी। ठोके यदि आयु शेष, लेकिन आगे अगर आयु मिले विस्तारी लीला शेष, तब विस्तृत रूप से हम वर्णन करेंगे। लेकिन वो कब संभव होगा? यदि महाप्रभु कृपा होए, तब महाप्रभु की कृपा होगी, उनकी अनुमति होगी, तब मैं ये कर पाऊँगा। इसीलिए सेवा में साधन की आवश्यकता नहीं, साधना करने की तीव्र ललक होनी चाहिए, और साधना करने की तीव्र इच्छा हो, सेवा करने की तीव्र इच्छा हो, तो साधन के अनुपलब्ध होने पर भी, नहीं उपलब्ध होने पर भी व्यक्ति कोई भी सेवा सिद्ध कर सकता है। इसलिए कविराज गोस्वामी कहते हैं, आमी वृद्ध जरातुर लिखिते का पय कर, मन किछु स्मरणे न होए, न देखिए नयने न सुनिए श्रवणे तबु लिखी ए बड़ विस्मय। न मैं देख पा रहा हूँ, न सुन पा रहा हूँ, हाथ मेरे कांप रहे हैं, लेकिन फिर भी मैं ये चैतन्य चरितामृत लिखता चला जा रहा हूँ। कितनी विस्मयजनक बात है, ये प्रभु की कृपा है। तो इसलिए आपको भगवान ने कुछ साधन दिए हो अथवा न दिए हो, आपके अंदर कोई गुण हो अथवा न हो, लेकिन केवल सेवा करने का अगर भाव प्रधान हो केवल उस सेवा भाव के आधार पर व्यक्ति कुछ भी सिद्ध कर सकता है। और इसलिए आप लोगों को ये नहीं सोचना है कि हम भक्ति कैसे करेंगे, हमारे अंदर ये गुण नहीं, वो गुण नहीं, ये नहीं, वो नहीं, नहीं, ये मत देखो आपके पास क्या नहीं, ये देखो कि आपके पास क्या है। और आपके पास क्या है? आपके पास सत्संग है और आपके पास मार्गदर्शन करने के लिए शिक्षाष्टकम प्रभु, कृष्णधन प्रभु और कई भक्त लोग हैं। ये साधन आपको अगर मिल गया तो बाकी साधन हो न हो, अपने आप भक्ति आगे बढ़ती चली जाएगी और शुद्ध भक्ति के मार्ग पर आप लोग स्थित हो जाओगे। श्रील प्रभुपाद जी जब अमेरिका गए तो उनके पास साधन सीमित थे, चालीस रुपए लेके गए, और जो लोग उनके साथ जुड़े वो लोग भी कोई बहुत पारंगत लोग नहीं थे। लेकिन प्रभुपाद ने क्या कहा, जो भी कुछ सीमित साधनों के साथ हमसे जुड़े हम उनकी सहायता लेंगे। और प्रभुपाद ने कहा, ग्यारह वर्ष के प्रचार में लोगों की आदतों को बदलने में बहुत कष्ट हुआ, लेकिन जैसे मैंने कष्ट उठाया है आप भी उठाइए। रेडीमेड सब नहीं मिलेगा, प्रयत्न करना है। एक भक्त प्रभुपाद के लिफाफे के ऊपर स्टैंप लगा रहा था। स्टैंप लगाने के लिए वो अपना जिह्वा आगे करके, झूठा करके, थूक से उसको गीला करके स्टैंप लगा रहा था। प्रभुपाद ने देख के कहा, अरे क्या कर रहे हो, कितना गंदा है ये, मुची छी, अभी भक्त बन गए हो, डिवोटी बन गए हो, ऐसे नहीं व्यवहार करना चाहिए। कटोरी में कुछ जल लो और वो जल को लगाओ और जल को लगाकर ऐसा किया करो। ये सभ्य तरीका होता है स्टैंप लगाने का। वो भक्त उठे बेचारे, लेके आए और फिर जल से स्टैंप लगाने लगे। सारा स्टैंप लग गया, एक ही स्टैंप बचा था और कटोरे में जल समाप्त हो गया। अब वो सोचे, एक स्टैंप के लिए कौन उठ के जाएगा, बगल के कमरे में पानी भरेगा, वापस आएगा, और एक स्टैंप। बायां देखा कोई नहीं था, दायां देखा कोई नहीं था, सामने दरवाजा देखा बंद था। बोले कोई नहीं है, और अपना पुराना स्टाइल जिंदाबाद, एक लास्ट स्टैंप लगा दूंगा, किसी को पता भी नहीं पड़ेगा, तुरंत अपना जिह्वा बाहर निकाला, जैसे ही स्टैंप जिह्वा में चिपकाया, दरवाजा खुला, प्रभुपाद खड़े थे। प्रभुपाद बोलते, मैंने कहा था तुमको ये मत करो। बोले, मुझे क्या पता था आप प्रकट हो जाओगे। तो श्रील प्रभुपाद जी ने कहा, जो कोई भी साधन भगवान दे उसको स्वीकार करो और अपनी इच्छा शक्ति और आशा के ऊपर कार्य करो, साधन जुटाने पे नहीं। साधन के ऊपर जब फोकस रहेगा कभी प्रचार नहीं हो सकता। तो इसलिए प्रभुपाद जी एक श्रेष्ठ उदाहरण है इसके। प्रहलाद महाराज के पास साधन थे? नहीं। सारे साधन तो हिरण्यकशिपु के अंडर था, हिरण्यकशिपु के नियंत्रण में सारे साधन थे। बेचारे प्रहलाद के पास क्या था? केवल आशा थी, श्रद्धा थी, इच्छा थी, उत्साह था। आप लोग इतनी दूर दूर से मंदिर आते हो, आज के संध्याकालीन सत्र के समय आप नासिक के किसी भी कोने में रह सकते थे, नासिक में कहीं भी खड़े होकर आप कोई भी रेस्टोरेंट में जा सकते थे, पिक्चर देखने जा सकते थे, कहीं भी कुछ भी करने जा सकते थे, लेकिन आज यहाँ क्यों आए? नरसिंह देव ने आपको बुलाया है। घबराइए मत, चीरने नहीं, आशीर्वाद देने। क्योंकि लोगों को लगता है संपत्ति का नाश बड़ा नाश है, धन का नाश बड़ा नाश है, संबंधों का नाश बहुत बड़ा नाश है, लेकिन सबसे बड़ा नाश है आशा का नाश। और लोग मंदिर आते हैं क्योंकि मंदिर में हर वैष्णव सत्संग के अंतर्गत हम आपके आशा का पोषण करते हैं। ये मंदिर ऐसा केंद्र है जहाँ पे आशा रूपी वेगवती गंगा नदी सरिता प्रवाहित होती है। उस आशा की नदी में डुबकी लगाने आप लोग आए हो।
जिससे कि यहाँ से जब जाओ तो चाहे कितने ही नकारात्मक तत्व आपके ऊपर हावी हों, लेकिन आप हमेशा आशावादी बनो रहोगे, क्योंकि आपके जीवन में इतनी समस्याएँ नहीं जितने प्रहलाद के जीवन में। अब शंड और अमर्क ने प्रहलाद को दूसरी बार लाए, क्योंकि कभी-कभी होता है सेमेस्टर में आदमी फेल होता है, है कि नहीं? <laughs> मेरे भी कॉलेज में जब मेरे कुछ मित्र लोग चार-चार पांच-पांच सब्जेक्ट में फेल हो गए थे, लेकिन बड़े आराम से हँसते खेलते कैंपस में घूम रहे थे, प्रसन्न होकर, निश्चिंत होकर, दूसरों को आशीर्वाद देते हुए, घबराओ मत, हम हैं ना। तो मैंने कहा यार इतने निडर कैसे हो यार, निर्लज भी हो, चार चार सब्जेक्ट में फेल हो गए, आराम से घूम रहे हो। बोले अपना फिलोसफी सिंपल है, कॉलेज में घुसना अपना काम है, निकालना कॉलेज का काम है। स्टूडेंट्स को मैं प्रेरणा नहीं दे रहा हूं, ये आशा। प्रहलाद महाराज के चारों तरफ भयंकर आक्रमण और अत्याचार हो रहा था, लेकिन उनके हृदय के अंदर भगवान श्री कृष्ण के प्रति जो श्रद्धा थी, भगवान श्री कृष्ण के संरक्षण के प्रति जो भाव था, वो आशावादी था। और केवल उस आशा के बलबूते पर वो यो युद्ध लड़ रहे थे। हिरण्यकशिपु के सामने फिर प्रहलाद को लाया गया। फिर प्रहलाद हिरण्यकशिपु के गोद में बैठे, फिर हिरण्यकशिपु आलिंगन किए, फिर नेत्रों से अश्रुधारा प्रवाहित हुआ। तो समझना चाहिए, हम अपने आप को और दूसरों को और समाज को बेवकूफ बनाते हैं कि मेरा इनके प्रति प्रेम है, भाव है। इस जगत में दो लोगों के बीच संबंध एक सामाजिक व्यापार है, भावनात्मक व्यापार है, क्योंकि वास्तव में सामाजिक औपचारिकता मात्र के लिए हम कहते हैं हमारा इनसे प्रेम है, उनसे प्रेम है, लेकिन वास्तविक प्रेम अपने ही अहंकार से है। अपने अहंकार के साथ जो लव स्टोरी चल रहा है उसका प्रदर्शन हो रहा है हिरण्यकशिपु के चरित्र के माध्यम से।
ऐसा नहीं कि प्रहलाद के प्रति उसका प्रेम नहीं था, था, स्नेह था, वात्सल्य था, लेकिन अपने अहंकार के प्रति सबसे तीव्र भाव था। और इसीलिए जब भी उसके अहंकार को कोई ललकारे, वो बाकी सभी संबंधों को समाप्त करने के लिए तैयार हो जाए। तो इसलिए हिरण्यकशिपु के माध्यम से परिचय दिया जा रहा है, जो भौतिकवादी व्यक्ति वैष्णवता की अग्नि में अपनी चेतना को अब तक निमग्न करने के लिए तैयार नहीं हुआ, उसका सबसे बड़ा प्रेमी उसका अहंकार है। सबसे अधिक प्रेम अपने से है, अपने स्वार्थ से है, अपने विचारों से है। तो हिरण्यकशिपु ने प्रहलाद को अपने गोद पर बिठाया। अब उसके अहंकार का भी उसकी परीक्षा होने वाली है। पूछता है फिर प्रहलाद, बता क्या शिक्षा ग्रहण की तूने? जो कुछ आपको याद हो, अच्छा लगे वो बताओ। हिरण्यकशिपु बड़ा ही जेंटल एग्जाम ले रहे थे, ये भी नहीं कि भाई कुछ कठिन पूछ लिया जबरदस्ती फेल करने के लिए। बोले नहीं नहीं, जो याद हो वो बताओ। प्रहलाद इसको सुनकर बोलते हैं, श्रवणम कीर्तनम विष्णोः स्मरणम पाद सेवनम अर्चनम वंदनम सख्यम दास्यम आत्मनिवेदनम इति पुंसार्पिता विष्णोर्भक्तिश्चेत नवलक्षणा। ये भक्ति के नौ विधा हैं। श्रवणम कीर्तनम विष्णोः स्मरणम अर्चनम वंदनम, किसको बोल रहे हैं? हिरण्यकशिपु को, विष्णु के सबसे बड़े शत्रु को। और पूर्ण आत्मविश्वास के साथ और ये पूरी तरह भली भांति जानते हुए कि ये उत्तर देने पर मेरे पिता हिरण्यकशिपु की प्रतिक्रिया क्या होगी। ये प्रहलाद महाराज के भक्ति के चरित्र की परीक्षा थी। वो अपने भक्ति के भाव को छुपा सकते थे, वो अपने भक्ति के भाव को हिरण्यकशिपु के सामने प्रस्तुत नहीं कर सकते थे, लेकिन उन्होंने कहा जो सत्य है उसको प्रकट करना अनिवार्य है। और उन्होंने ये सत्य वचन हिरण्यकशिपु के समक्ष प्रस्तुत कर दिया। तो भक्त के जीवन में दो संपत्तियां होती हैं। भक्त की दो संपत्ति क्या है? एक उसका व्रत और दूसरे उसकी सेवा। व्रत और सेवा। और जब हम अपने जीवन में इस व्रत और सेवा को अपने जीवन का प्रधान संपत्ति मानकर चलते हैं, कई परिस्थितियां आएंगी हमारे सामाजिक आदान प्रदान में, औद्योगिक आदान प्रदान में, हमारे सामने ऐसी परिस्थितियां और प्रलोभन आएंगे जब हमें प्रस्ताव मिलेगा, भाई थोड़े समय के लिए अपने व्रत को भ्रंश करो, भंग करो, रहने दो। अरे पता है तुम कृष्ण के डिवोटी हो, थोड़ा कॉम्प्रोमाइज कर लो, ज्यादा नहीं, थोड़ा, कभी-कभी नम्र रहोगे। माया अलग-अलग प्रकार से प्रलोभन देगी। तो इसलिए जब व्रत हम लेते हैं, कितना माला करने का? कितना माला? सोलह। तो एक व्रत है। और महाप्रभु सनातन गोस्वामी को कहते हैं, भजनेर मध्य श्रेष्ठ नवविधा भक्ति, कृष्ण दीते कृष्ण दीते धोरे महाशक्ति, कृष्ण प्रेम कृष्ण दीते धोरे महाशक्ति। ये नवविधा भक्ति, इसके माध्यम से भजन होता है। और इन भजन के सभी कार्यों में सबसे श्रेष्ठ क्या है? तारा मध्य सर्वश्रेष्ठ नाम संकीर्तन, निर अपराधे नाम लोइले पाए प्रेम धन। ये नवविधा भक्ति में सर्वश्रेष्ठ क्या है? नाम संकीर्तन। कैसा? बिना अपराध के।
इसलिए जब चैतन्य महाप्रभु दक्षिण भारत की यात्रा आरंभ करते हैं, तब नित्यानंद प्रभु उनसे कहते हैं, तोमार दोई हस्तबद्ध नाम गणने, जलपात्र बहिर्वास वही बेके मोने। महाप्रभु, आप दक्षिण भारत की यात्रा अकेले जा रहे हो। अरे आप मंत्र जब जपते हो तो एक हाथ के उंगलियों से आप कितना मंत्र हुआ वो जपते रहते हो। एक हुआ, दो हुआ, तीन हुआ, चार हुआ, और दूसरे हाथ के हथेलियों में कितना माला हुआ वो गिनते रहते हो। तुम्हार दुई हस्तबद्ध नाम गणने, आपके तो दोनों हथेलियाँ नाम कीर्तन की गणना में लगी रहती हैं। जलपात्र बहिर्वास वही बे, अपने जलपात्र और बहिर्वास को वहन करने के लिए एक अनुचर तो ले चलो। प्रभुपाद जी तात्पर्य में इस पॉइंट को पकड़ लेते हैं। क्या नाम करना हो गिनती से? महाप्रभु स्वयं गिनते थे। एक नवयुवक मेरे से बहस कर रहा था, गीता के कौन से श्लोक में कृष्ण ने कहा है अर्जुन को सोलह माला कर? कुरुक्षेत्र के रणभूमि में कभी कृष्ण ने अर्जुन को पूछा कि अर्जुन माला हो गया क्या? अर्जुन ने कभी कृष्ण को कहा क्या प्रभु रथ को उस पेड़ के पीछे ले जाओ, चार माला बाकी है? ये सोलह माला सोलह माला कहाँ से लेके आ गए? हमने कहा कृष्ण का स्टैंडर्ड क्या है पता है क्या? सततम कीर्तयंतो माम, चौबीस घंटा। आप चौबीस घंटा कर सकते हो, नहीं कर सकते हो, इसलिए प्रभुपाद जी ने कृपावश क्या कहा, कम से कम दो घंटा करो, सोलह माला करो, समझे क्या? वो कहता हाँ प्रभुपाद की जय। क्योंकि अगर ये नियमित रूप से माला करने का अनुशासन नहीं होगा तो हम लोग अपने आप से कभी नहीं करने वाले। इसीलिए श्रील प्रभुपाद जी ने हम लोगों को ये नियम दिया है। केह नाचे केह गाए श्री कृष्ण गोपाल, प्रेम ते भासिल लोक स्त्री वृद्ध अबाल। और समाज का हर श्रेणी का व्यक्ति इसमें लग सकता है। तो प्रहलाद महाराज ने जैसे ही ये श्रवणम कीर्तनम कहा, हिरण्यकशिपु इतने क्रोधावेश में आ गए।
शंड और अमर को कहने लगे, तुमको दंडित कर दूँगा, समाप्त कर दूँगा। शंड और अमर बोले, बिना जाँच पड़ताल के अपराध मत करो, हमने ऐसा सिखाया नहीं है इसको। तो हिरण्यकशिपु प्रहलाद को देख के बोलता, अरे इन्होंने नहीं सिखाया, कहाँ से सीखा नालायक, बता। और फिर प्रहलाद महाराज कहते हैं, मतिर्न कृष्णे परतः स्वतो वा नैषाम मतिस्तावत उरुक्रमांग्रिम महीयसाम पादरजोभिषेकम निष्किंचनानाम न वृणीत यावत। भक्तों के चरण कमलों को, उनके रज को अपने मस्तक पर धारण कर भक्ति करो, ये मैंने सीखा है। हिरण्यकशिपु का सीमा पार क्रोध उठता है और प्रहलाद महाराज को विभिन्न प्रकार से समाप्त करने का प्रयत्न करते हैं। हाथी के नीचे, सर्प के बीच, अग्नि के भीतर विषैला भोजन देकर, लेकिन प्रहलाद निरंतर भगवान श्री विष्णु का स्मरण करते हुए अपने प्राण को बचाए रखते हैं। हिरण्यकशिपु घबरा जाते हैं, बोलते ये कौन है, इतना सब कुछ करने पर भी जीवित है। शंड और अमर कहते अरे तुम घबराओ मत हिरण्यकशिपु, आप भी कोई कम नहीं, भूतकाल में आपने भी कितने बड़े-बड़े असुरों को और देवताओं को पराजित किया, डोंट लूज कॉन्फिडेंस। तो हिरण्यकशिपु का आत्मविश्वास बनाए रख के वो चले गए। फिर उसके पश्चात हिरण्यकशिपु ने प्रहलाद को बुलाया और कहा कि तू दिन रात उस विष्णु विष्णु की बात करता रहता है, वो विष्णु कहां कहां पे है बताओ। कस्मात् स्तंभे न दृश्यते, इस स्तंभ के अंदर भी है। यस्त्वयात्मंद भाग्योक्तो मदन्यो जगदीश्वर क्वासौ यदि स सर्वत्र कस्मात् स्तंभे न दृश्यते। मंद भाग्य, मंद बुद्धि वाले प्रहलाद, बारंबार शिक्षा देने पर भी तो मेरे शत्रु विष्णु को नहीं भूलता। मदन्यो जगदीश्वर, मुझसे अधिक शक्तिशाली इस जगत में दूसरा कोई व्यक्ति हो सकता है क्या? और ये पूरे लीला का मर्मस्थल है।
मुझसे अधिक श्रेष्ठ दूसरा कौन हो सकता है? और आप विष्णु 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 नाम रटते जा रहे हो। मदन्यो जगदीश्वर, मुझसे अधिक श्रेष्ठ दूसरा कोई नहीं संभव, और अगर कोई होगा उसे मैं समाप्त करूंगा, जो उसका आश्रय लेगा उसको भी समाप्त करूंगा। और आप कहते हो वो सर्वत्र है, सब जगह, तो स्तंभ में भी है क्या? और प्रहलाद महाराज को तो नरसिंहदेव दिख ही रहे थे। और जितना अधिक अपने हाथ में तलवार लिए प्रहलाद को बारंबार प्रताड़ना कर रहा था, नरसिंहदेव भगवान का उस स्तंभ के अंदर ही क्रोध बढ़ता चला जा रहा था कि मेरे भक्त के प्रति ऐसा अत्याचार। और फिर कुछ समय के पश्चात बड़े क्रोधावेश में आके हिरण्यकशिपु ने अपना मुष्टि प्रहार जब उस स्तंभ पे किया, उस स्तंभ को फोड़ते हुए अंदर से प्रकट हो गए भगवान नरसिंहदेव की। सत्यम विधातुम निज भृत्य भाषितम व्याप्तिं च भूतेष्वखिलेषु चात्मना अदृश्यता अति अद्भुत रूपमुद्वहन स्तंभे सभायाम न मृगम न मानुषम। अपने भक्त ब्रह्मा जी के शब्दों को और अपने भक्त प्रहलाद महाराज के शब्दों को सार्थक करने के लिए सत्यम विधातुम निज भृत्य भाषितम, भगवान उस विकराल नरसिंह देव के रूप में प्रकट हुए। मीमांसमानस्य समुत्थितोग्रो नरसिंह रूपम तदलम भयानकम, और उस भयावह रूप में प्रकट हुए नर और सिंह, अदृश्यता। भगवान का ऐसा रूप किसी ने इतिहास में नहीं देखा था। अति अद्भुत रूपम स्तंभे सभायाम, जैसे स्तंभ से सभा में प्रकट हुए, हिरण्यकशिपु उस रूप को देखकर सोच रहे हैं, क्या ये मृग है, ये मनुष्य है, क्या है ये, कौन है ये? और तब हिरण्यकशिपु ने सोचा, अरे पशु है कोई, और मुझे तो वरदान प्राप्त है, कोई मार नहीं सकता। झूठे आत्मविश्वास को लेकर बरस पड़े, आक्रमण करने लगे। युद्ध छिड़ गया नरसिंहदेव भगवान और हिरण्यकशिपु के बीच। ऐसा अभूतपूर्व युद्ध था कि नरसिंहदेव भगवान भयंकर चीत्कार मचा रहे थे, चिल्ला रहे थे। उस चीत्कार को सुनकर पूरे ब्रह्मांड के जितने हाथी थे बेहोश हो रहे थे।
और ऊपर आसमान में बैठे हुए देवतागण नरसिंह देव के इस पराक्रम को देख के प्रसन्न हो रहे थे। उनको लगा शायद यही विष्णु आ गए क्या, हो सकता है हिरण्यकशिपु को मारने वाला प्रकट हो गया, लेकिन फिर भी देवताओं को हंड्रेड परसेंट आत्मविश्वास नहीं था। इसीलिए वो लोग आसमान में भी बादलों के पीछे छुपकर देख रहे थे, केवल चेहरा यूँ देख रहे थे, क्योंकि उनको लगा जब हिरण्यकशिपु की पिटाई हो रही थी, पिटते पिटते हिरण्यकशिपु ऊपर भी देखता था और ऊपर आसमान की तरफ दृष्टिपात करते हुए नोट करता था कौन मजा ले रहा है, क्योंकि जैसे ही नरसिंहदेव पीटते थे हिरण्यकशिपु, देवता ताली बजाते, हिरण्यकशिपु ऊपर देखता था, तो देवता घबरा गए कि अरे बच गया तो अपनी खटिया खड़ी कर देगा बाद में। इसलिए वो लोग ताली बजाकर बादल के पीछे छुप जाते थे। अभी भी कॉन्फिडेंस नहीं था, पता नहीं था कि ये इतने पराक्रमी जो हैं वास्तव में सफल होंगे कि नहीं। और फिर युद्ध छिड़ता चला गया। देवता ऊपर से जोर जोर से बोलने लगे, प्रभु और खिलवाड़ मत करो, हाँ बस हम लोगों ने मजा ले लिया, लेकिन जो मेन काम है उसको करो, उसको समाप्त करो। और तब नरसिंहदेव भगवान ने भी सब योजना बनाई थी कि भाई सूर्यास्त का समय होना चाहिए, क्योंकि कहा था दिन में रात में। तो संध्या के समय जब सूर्यास्त हो रहा था, हिरण्यकशिपु को उठाकर महल के द्वार पर ले आए, क्योंकि द्वार क्या है, ना अंदर ना बाहर। हिरण्यकशिपु के विशालकाय शरीर को उठाकर उन्होंने अपने जंघा पे रख लिया, थोड़ा सा बेंड होकर, क्योंकि जो जंघा है ना आसमान है न धरती। अब रहा अस्त्र, न अस्त्र न शस्त्र, तो नरसिंह देव के लंबे लंबे नाखून थे। नाखून क्या है? न जीवित न मृत, क्योंकि एक वरदान यह भी था, कोई जीवित व्यक्ति न मार पाए, न मरा हुआ भी मार पाए। नाखून क्या है, जिंदा कि मरा?
नाखून को जब काटते हो, जब कटा हुआ भाग को तो मृत लगता है, लेकिन जब तक यहाँ है बढ़ता है, तो जीवित की तरह बढ़ता है, काटो तो मृत की तरह बैठ जाता है। तब फिर उस नोखीले नाखून से, नख से उन्होंने हिरण्यकशिपु के उदर को चीर डाला और हिरण्यकशिपु के उदर के अंदर से जो अंतड़ियाँ थीं उसको पेट में से बाहर निकालने लगे, इंटेस्टाइन। क्योंकि इतने बड़े असुर को मारा, नरसिंहदेव चिल्ला चिल्ला कर आसपास देख रहे थे कि कोई आकर हार पहनाएगा मुझे, कोई आ ही नहीं रहा था। नरसिंहदेव ने कहा कोई मुझे मेडल नहीं दे रहा, मैं खुद अपनी व्यवस्था कर लूँगा। और हिरण्यकशिपु के पेट का पूरा अंतड़िया निकालकर अपने गले में लगा लिया। और जब अंदर से अंतड़िया निकाले, हिरण्यकशिपु के पेट का जो रक्त था वो फव्वारे की तरह ऊपर उठा और रक्त का फव्वारा पूरा भगवान नरसिंहदेव के मुख पे आया। उनके संपूर्ण देह में हिरण्यकशिपु का रक्त फैल गया। और चिल्ला रहे थे और दहाड़ रहे थे, और हिरण्यकशिपु के अनुयायी इतने मूर्ख थे, देखा नहीं कि मालिक का क्या हुआ, वो भी झपट पड़े। विनाश काले विपरीत बुद्धि। भगवान ने उनको तो केवल फूंक मार के समाप्त कर दिया। सब लोग समाप्त हो गए, सारे असुर मर गए, लेकिन भगवान नरसिंहदेव का क्रोध बढ़ता चला जा रहा था और जोर से चीख रहे थे। इसको देखकर देवता आपस में चर्चा करने लगे, अरे भैया अगला अपना नंबर है क्या, इतना चिल्ला रहे हैं। सब बोले छुपो यहाँ से, भागो, क्योंकि जब व्यक्ति क्रोध में रहता है वो देखता नहीं कौन अपना है कौन पराया, सबको मारता है। तो देवताओं को लगा अब असुरों को मारने के बाद क्रोध के आवेश में आके हमको ना समाप्त कर दे। फिर किसी ने कहा ब्रह्मा जी को, भैया वो ब्रह्मांड के कोने कोने में आके पिटाई करेंगे, इसलिए कोई जल्दी जाके उसको ठंडा करो। ब्रह्मा जी आपने वरदान दिया, ठंडा करो जाके। ब्रह्मा जी ने कहा अरे वरदान तो मैंने दिया, लेकिन उनकी अर्धांगिनी तो लक्ष्मी है, उनको बोलो। लक्ष्मी बोली मेरे पति को कभी ये रूप में देखा ही नहीं, ये मेरे नहीं कोई और लग रहे मुझे।
अपने तो शांत लेटे रहते और हम जाकर चरणों का संवाहन करते, ये पता नहीं कौन है, गुर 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 चिल्ला रहे जोर जोर से, जो आसपास आए उसको नोच रहे पकड़ के, पता नहीं कौन है। तो ब्रह्मा जी फिर प्रहलाद के पास गए, बोले बेटे प्रहलाद जो भी हो पिताजी तेरे थे, उत्तरदायित्व तो तुमको लेना पड़ेगा। और ये सब बाप बेटे के बीच में जो हुआ उसको लेके ये आ गए। अगर बाप बेटे में अनबन नहीं होती तो ये क्यों आते, है कि नहीं? तुम्हारे घरेलू मसले में हमको भी तैंतीस कोटि देवताओं को घुसा दिया आपने। जाओ बेटा शांत करो उनको। प्रहलाद महाराज ने बहस नहीं किया, चुपचाप चले गए। ऐसा कार्य करने, ऐसी सेवा करने जो तैंतीस कोटि देवता नहीं कर पाए। लेकिन प्रहलाद के मन में कोई आडंबर नहीं था, कोई अहंकार नहीं था कि मैं ये सेवा करने जा रहा हूं जो कोई नहीं कर पा रहा। उन्होंने देवता को नहीं कहा वीडियो लो, ऐतिहासिक कार्य करने जा रहा हूं। चुपचाप गए। भगवान नरसिंहदेव ने प्रहलाद को देखकर उनको बड़े प्रेम से अपना नाखून और रक्त से भरा हुआ हाथ सर पे रखा। प्रहलाद महाराज झटका नहीं खाए। सोचो किसी का हाथ आए जिसमें नाखून हो खतरनाक, जिससे करोड़ों लोगों को मारा है और फिर पूरा खून से सना हो, वो सर पे कोई रखे, अपना माथा ही घूम जाएगा। लेकिन प्रहलाद बड़े प्रेम से जानते थे कि ये कौन है। प्रहलाद महाराज नरसिंहदेव भगवान के हाथ को नहीं, उनके हृदय को देख रहे थे। ये भगवान ऐसे हैं जो मृत्यु के समय जिसने जीवन भर भक्ति की है, माला की है, प्रचार किया है, ऐसे भगवान मृत्यु के समय ऐसे भक्त के हृदय के अंदर प्रवेश करके उसकी आत्मा को भगवत धाम लेके जाएंगे। तो प्रहलाद महाराज ऐसे नरसिंहदेव भगवान को देखकर कहते हैं, मेरे मन में एक ही इच्छा है। एवं जन्म निपतितम प्रभवाहि कूपे कामाभिकाम मनुय प्रपतन प्रसंगात। अरे मैं तो असुरों का अनुगमन करते हुए नरक में प्रवेश कर रहा था, लेकिन प्रभु आपने अपने प्रिय भक्त नारद मुनि को मेरे जीवन में भेज दिया। कृत्वात्मसात् सुर ऋषिना भगवन गृहीत सोहम कथम नु विसृजे तव भृत्य सेवाम।
सामान्य साधक के मन की अभिलाषा होती है कि भगवत भक्ति करने के पश्चात परिणाम स्वरूप भगवान के दर्शन करूँगा। वो भगवान के साक्षात दर्शन तो मुझे अभी सुलभ है, आप साक्षात मेरे समक्ष खड़े हो, लेकिन मेरी अभिलाषा क्या है? आपके दर्शन से तो मैं तृप्त हो गया, लेकिन मन अभी भी प्यासा है, अतृप्त है, क्योंकि जो गुरुजन नारद मुनि ने मुझे भक्ति का ज्ञान दिया, उनके प्रति सेवा के माध्यम से मैं अपनी कृतज्ञता व्यक्त नहीं कर पाया। स्वामी, मुझे श्रीपाद नारद मुनि के चरण कमलों की सेवा का स्वर्णिम अवसर चाहिए, और कुछ नहीं। सत्संग छाड़ी कोई नो असत्य बिलास, ते कारणे लागिलू ये कर्म बंध फांस। जैसे ही सत्संग से छूटेंगे, असत में मन आविष्ट हो जाएगा। तो इसलिए हमेशा याद रखें, जो भी सोलह माला और चार नियम हम लोग पालन कर पा रहे हैं, वो अपने व्यक्तिगत कर्मों के और इच्छा शक्ति के आधार पर नहीं, ये समवेत वैष्णवों के आशीर्वाद के कारण हम पालन कर पा रहे हैं। इसलिए साक्षात नरसिंहदेव का दर्शन करके प्रहलाद महाराज के मन में एक ही भाव है, कैसे मैं श्रीपाद नारद मुनि के प्रति कृतज्ञता व्यक्त करूँ। तो इसलिए प्रहलाद महाराज की प्रार्थनाओं के पश्चात नरसिंहदेव भगवान ने कहा, इच्छा करो, क्या मांगते हो? प्रहलाद ने कहा, अरे असुर के सामने आप ऐसा बोलोगे, हमारी तो पहली आदत बिगड़ी हुई है। प्रभु, मुझे केवल आपकी भक्ति चाहिए, मैं व्यापारी नहीं हूँ, मैं प्रेमी हूँ। जो प्रेम करता है वो व्यापार नहीं कर सकता, जो व्यापार करेगा प्रेम नहीं कर सकता। जहाँ लेन देन हो उसे व्यापार कहते हैं, प्रेम में तो केवल देन ही then है, लेन कुछ नहीं। इसलिए प्रभु आपकी सेवा में बनाए रखी है। और अगर कुछ देना ही हो तो केवल एक ही वरदान दो, मेरे पिता मुझसे बड़ा स्नेह करते थे। हाँ, मतभेद हुआ अलग बात है, मारपीट हुई वो अलग बात है, लेकिन जो कुछ भी हो स्नेह था, उनको थोड़ा मुक्त कर दो।
तब नरसिंहदेव कहते हैं, त्रिसप्ति भी पिता पूता पितृ भी सहते नगा। इक्कीस पीढ़ियों का उद्धार हो जाता है, जैसे कोई भक्ति में आ गया तो। आज सुबह मैं बता रहा था, जब मैं इस्कॉन ज्वाइन हुआ तो मेरे परिवार के सदस्य किसी को बोल नहीं पा रहे थे मैं कर क्या रहा हूँ। घर वाले पूछते थे करता क्या है, बोलते थे बंबई में है। करता क्या बंबई में है? अरे कुछ तो नहीं, बंबई में है। तो फिर मैंने एक दिन घर पर प्रोग्राम आयोजित किया, तो एक भक्त को लेके गए थे। भक्त ने कहा, मेरे सब परिवार के सत्तर अस्सी लोग बैठे थे प्रोग्राम में, बोला आपके परिवार में एक भक्त हो गया, मुझे दिखा के बोला ये भक्त बन गया तो आपकी इक्कीस पीढ़ियाँ का उद्धार हो गया। नरसिंहदेव का ये श्लोक कोट किया, और आप सभी लोग वैकुंठ जाओगे, इक्कीस पीढ़ियाँ वैकुंठ जाएगी। प्रोग्राम के बाद एक कजिन मेरे पास आ गया, बोला भक्ति करते रहना तू, छोड़ना मत, और कुछ प्रॉब्लम कभी भी होगा मुझे बताना, लेकिन आपकी भक्ति के कारण हमको भी लाभ मिलेगा, ये पता नहीं था। तो ये है प्रहलाद महाराज का चरित्र वर्सेस हिरण्यकशिपु का दुष्चरित्र। सातवें स्कंद का टॉपिक है ऊती, अर्थात शुभ अशुभ इच्छा। प्रहलाद महाराज शुभ इच्छा के प्रतीक, हिरण्यकशिपु अशुभ इच्छा के प्रतीक। सप्तम स्कंद में पंद्रह अध्याय हैं, दस अध्याय का विषय है शुद्ध भक्ति। दस अध्याय में छह सात अध्याय तो हिरण्यकशिपु के ऊपर ही है। शुद्ध भक्ति में हिरण्यकशिपु कहाँ से आ गया? क्या नहीं करना चाहिए, इसका उदाहरण, प्रतिकूल उदाहरण, और प्रहलाद शुद्ध भक्ति के। तो प्रश्न उठता है, शुभ इच्छा कैसे प्रकट हो, अशुभ इच्छा कैसे प्रकट हुई? प्रहलाद के हृदय में शुभ इच्छा कहाँ से आई, हिरण्यकशिपु के हृदय में अशुभ इच्छा कैसे आई? क्योंकि हिरण्यकशिपु अपने पूर्व जन्म में वैकुंठ में क्या थे? जय, और उनके भाई विजय, और उनके ऊपर अभिश्राप मिला किसका? चतुष्कुमारों का। जब भक्त किसी के ऊपर क्रोधित होते हैं, श्राप देते हैं, तो भक्तों के क्रोध का परिणाम होता है कि हृदय में अशुभ इच्छा उत्पन्न होती है।
तो हिरण्यकशिपु के अशुभ इच्छा के पीछे कारण था वैष्णव क्रोध, और प्रहलाद महाराज के हृदय के अंदर शुभ इच्छा के पीछे कारण था नारद मुनि जैसे शुभ शुद्ध वैष्णव के वैष्णव आशीर्वाद और वैष्णव संतोष। सो वैष्णव के संतोष से शुभ इच्छा उत्पन्न होता है, वैष्णव के असंतोष से अशुभ इच्छा प्रकट होता है। तो एक ही घर में पिता पुत्र क्या प्रतीक हैं? भैया वैष्णवों को कभी असंतुष्ट मत करना, नहीं तो हिरण्यकशिपु जैसा बनोगे। वैष्णवों को संतुष्ट करना, तभी प्रहलाद जैसे बनोगे। वैष्णवेर गुणग्राही नो देखे दोष, कोई मने वाक्य कोरे वैष्णव संतोष। वैष्णवों का गुण का ग्रहण करो, दोष मत देखो। काय मन वाक्य से वैष्णवों को संतुष्ट करो। मूर्ख नीच क्षुद्र मुई विषय लालस, वैष्णवाज्ञा बोले कोरे एतेक साहस। कविराज गोस्वामी कहते हैं, मैं मूर्ख हूं, नीच हूं, क्षुद्र हूं, विषयों के प्रति लालची हूं, लेकिन वैष्णवों का आज्ञा पालन करता हूं, इसलिए ये शक्ति प्राप्त हुई है। तो अगर नरसिंह चतुर्दशी के दिन हमें भगवान नरसिंह देव से प्रार्थना करनी हो तो यही कि हम वैष्णव आज्ञा पालन करें। प्रभुपाद जी श्री सरस्वती ठाकुर के वाणी को लेकर अमेरिका गए, चालीस रुपए लेके गए। जुहू मंदिर के छत पर बैठकर कुछ उद्योगपति से चर्चा कर रहे थे। अचानक एक बहुत बड़े बिजनेसमैन प्रवेश किए। प्रभुपाद जी ने परिचय दिया, ये ब्रिज रतन मोहता जी हैं, बहुत बड़े बिजनेसमैन हैं। मोहता जी ने तुरंत कहा, प्रभुपाद जी आप अमेरिका चालीस रुपए लेके गए, अब पूरे विश्व में इस्कॉन की चालीस करोड़ की संपत्ति है, असली बिजनेसमैन तो आप हो। तो प्रभुपाद ने तुरंत कहा, तो आप मेरे बिजनेस में ज्वाइन हो जाओ। मोहता साहब कहते हैं अभी नहीं, लेकिन हम दूर से सपोर्ट करेंगे। इसलिए प्रभुपाद जी की सबसे बड़ा, उनका सबसे बड़ा गुण क्या था? सरस्वती ठाकुर की वाणी को लेके चले। और प्रभुपाद जी ने कहा, वैष्णव समुदाय में रह के भक्ति करो, धीरे धीरे आदतें बदलेंगी।
मॉर्निंग वॉक पे प्रभुपाद गए, उनके पीछे पीछे सर्वेंट चल रहा था, सर्वेंट के पीछे कुत्ता लग गया, भागे हुए वो प्रभुपाद के पास है, बचाओ बचाओ बचाओ, कुत्ता पीछा कर रहा है। प्रभुपाद मुड़े देखे कुत्ता भाग रहा है उसके पीछे। सब भक्त लोग देख रहे थे प्रभुपाद क्या करेंगे। प्रभुपाद अपने हाथ में छड़ी लिए, सर के ऊपर छड़ी उठाए, थोड़ा झुके, कुत्ते के आंख में आंख मिलाकर जोर से बोला हट। अमेरिकी कुत्ते ने देसी गाली नहीं सुनी थी, घबरा के दुम दबा के बैठ गया। भक्त लोग बोले प्रभुपाद तो यार कुत्ते को भी कंट्रोल कर रहे थे। तीन साल बाद वही भक्त प्रभुपाद के साथ जयपुर में राधा गोविंद मंदिर में किचन में रोटी बना रहे थे। अचानक विंडो खुला हुआ था, विंडो में से एक बंदर अंदर आया। जैसे ही बंदर आया, ये भक्त को लगा मुझे पता है, हाथ में बेलन लेके बंदर को देख के बोलता हट। बंदर बड़ा सा कटोरा लेके मारा। वो भागे भागे प्रभुपाद के पास आए, बोले मैंने वही टेक्निक फॉलो किया लेकिन फेल हो गया। प्रभुपाद ने कहा तुमने देखा लेकिन सीखा नहीं, अपनाया नहीं। तो इसीलिए कभी-कभी भक्ति को देखकर, दूर से किसी भक्त को देखकर आपको लगेगा अरे इतना ही करना है क्या। एक व्यक्ति मेरे को बोलता है बस चार नियम। मैंने कहा चार नियम, खटिया खड़ी हो जाएगी पालन करते करते। तो इसलिए प्रभुपाद जी ने मार्ग दिया है, मार्ग सरल है। प्रभुपाद ने कहा Krishna consciousness is simple but not easy. And what is not easy? To keep following the same simple process for life. इसलिए भगवान नरसिंह देव से हम प्रार्थना करते हैं कि कलयुग के ऐसे भयावह वातावरण में जहाँ हर प्रकार के प्रलोभन हमारे सामने क्षण क्षण मंडरा रहे हैं, भगवान नरसिंह देव जिस प्रकार प्रहलाद महाराज पर कृपा किए, हम पर कृपा करें कि श्री प्रहलाद की भांति हमारे मन में भी तीव्र भक्ति, भगवान के चरण कमलों के प्रति आसक्ति, हर प्रकार के प्रलोभन के होते हुए भी उसे नकारने का सामर्थ्य, हर प्रकार के डरावने परिस्थितियों के बीच भी निर्भीक होकर हम अपने सर को ऊपर उठाकर विश्व की बड़ी से बड़ी सत्ता के सामने निर्भीक होकर ये दावा कर सकें कि मैं कृष्ण का भक्त हूँ और हर परिस्थिति में कृष्ण की भक्ति करूँगा। मुझे पूरा विश्वास है कि ऐसे विकराल कलयुग जिसमें 800 करोड़ लोग में अधिकांश लोग आसुरी वृत्ति के ही होंगे, और मुझे इस बात का भी पूरा आभास है, पूरा ज्ञान है, पूरा विश्वास है कि अगर मैं भक्ति में कृष्ण की भक्ति और कृष्ण की सेवा और वैष्णवों का संग के साथ सोलह माला करते हुए चार नियम पालन करूँगा, ये गारंटी है कि मैं जीवन भर समाज के भयंकर माइनॉरिटी में रहूँगा। इस प्रकार के कड़क कठोर नियम पालन करते हुए जीवन शैली इस बात का गारंटी देती है कि हम समाज में केवल अल्प मात्रा, अल्पसंख्यक वैष्णव बने रहेंगे। मेन स्ट्रीम में हम कभी नहीं रह सकते। इस बात को जानते हुए भी प्रहलाद महाराज की तरह जब हिरण्यकशिपु रूपी तत्व हमारे सामने हमारे विश्वास और श्रद्धा पर प्रश्न उठाएँ, हमारे मन में प्रहलाद महाराज जैसा आत्मविश्वास होना चाहिए। सर उठाकर उत्तर दे सकें, हम कृष्ण के ही भक्त हैं। चाहे आप हमें कुछ भी बोल लो, हम यही भक्ति करेंगे, चाहे कितने अल्पसंख्यक गणना में क्यों न हो, हम मेजॉरिटी में रहने के लिए पागल नहीं। हम कृष्ण के चरण कमलों में जो majority dust of his lotus feet है, वहाँ माइनॉरिटी बन के रहना चाहते हैं। ये प्रहलाद महाराज का जो आत्मविश्वास है, कथा में सुनते हैं आप और हमारे जीवन में प्रतिदिन ऐसे क्षण आएँगे जब हिरण्यकशिपु रूपी तत्व हमारे सामने प्रश्न उठाएगा, तुम ये क्यों कर रहे हो, कैसे कर रहे हो, किस लिए कर रहे हो, छोड़ो इसको, कब तक सड़ते रहोगे छोटी सी मात्रा में। देखो दुनिया मौज कर रही है, खाओ पियो करो आनंद, बाकी सब परमानंद। क्यों चिंता करते हो, कौन पूछता है?
लेकिन तब प्रहलाद महाराज की कृपा होगी, तब हम अपना सर उठाकर आत्मविश्वास के साथ बोल पाएंगे, हमने तो अपने इस जीवन में अपने मस्तक को भगवान के चरणों में बेच दिया है, परंपरा के चरणों में समर्पित कर दिया है, इसलिए हम तो उनके सामने बिक चुके हैं। उस समय अपने मुख से ये वाणी निकलना इस बात का परिचय होगा कि श्री प्रहलाद महाराज की कृपा हम पर हुई है। यही श्रील प्रभुपाद जी विश्व को देने के लिए पहुंचे और श्रील प्रभुपाद की कृपा से आज विश्व भर में इस्कॉन के साढ़े सात सौ मंदिर, एक सौ बीस रेस्टोरेंट, अस्सी फार्म कम्युनिटी और पिछले पचपन वर्षों में इस्कॉन के भक्तों ने पचपन करोड़ भगवत गीता वितरित कर दिए हैं। तो आइए नरसिंह चतुर्दशी के संध्या काल नरसिंह देव भगवान से यही प्रार्थना करें कि जो भी आज हम वर्तमान में हैं, हमारे भूतकाल में करोड़ों करोड़ों लोगों की तपस्याओं का वो परिणाम है, जिन्होंने भयंकर सामाजिक राजनीतिक परिस्थितियों में संघर्ष करके, तपस्या करके हम लोगों के सामने ये भक्ति का ज्ञान प्रस्तुत किया है, हमारे लिए भक्ति सुलभ बनाया है। उन सभी लोगों के प्रति अपनी कृतज्ञता को कभी न भूलें और नरसिंह देव से, भगवान नरसिंह देव से यही प्रार्थना करें कि वो हमारे हृदय के अंदर उस अहंकार का दमन करें जो हमेशा ललकारता रहता है कि मैं भी कुछ हूं और जो भी कुछ हूं अपने सामर्थ्य के कारण हूं, मेरा भी इस सेवा में कोई श्रेय है। ये जो अंदर से भौंकने की आवाज आती है, भगवान नरसिंह देव उसे शांत करें, उस अहंकार का दमन करें और अंदर जो भक्ति के डगमगाती हुई ज्वाला है उस दीपक को प्रज्वलित करें और हम हमेशा हमेशा के लिए वैष्णवों के दास दास अनुदास बन के सेवा करते रहें। ISKCON Nashik शिक्षाष्टकम प्रभु, कृष्णधन प्रभु और जितने यहाँ काउंसलर भक्तगण हैं, सभी वैष्णवगण हैं, आप लोग कितने प्रेम से कलयुग के इस रेगिस्तान में ISKCON Nashik को एक सुंदर ओएसिस के रूप में तैयार किया है। आप सभी को जानकर बड़ा आनंद होगा कि देश विदेश में ऑलमोस्ट सभी कॉन्टिनेंट में मैं कई वर्षों से घूम रहा हूँ और इस बात को जानकर आप लोग प्रसन्न होंगे कि ISKCON Nashik विश्व के टॉप दस मंदिरों में से एक है। और ये मत सोचना कि नासिक में आया हूं इसलिए बोल रहा हूं, तभी प्रसाद मिलेगा बाद में। नहीं, क्योंकि मंदिर क्या है? अस्पताल। भारत में सत्तर हजार अस्पताल है, बीस लाख मंदिर है। दूसरा डेटा, कोविड के बाद बहुत बिजनेस बंद हो गए, एक भी मंदिर बंद नहीं हुआ। तीसरा, मन, कोविड के बाद मंदिरों में क्राउड तीन गुना से पांच गुना हो गया है। तो अधिकांश मंदिरों में प्रॉब्लम क्या है? अस्पताल है, डॉक्टर नहीं है। जिस मंदिर में नियमित रूप से कथा हो, शिक्षा हो, वो औषधि का संचार बना रहता है। तो यहां पर ISKCON Nashik में ये मंदिर का स्ट्रक्चर तो कई वर्ष पहले बन चुका था। कौन सा, कौन सा वर्ष में बना था कलंत्री साहब? 2005। 2005 में रेडी हो गया। और कभी-कभी लगता है अरे मंदिर हो गया, अभी क्या करें, एक और ये बनाए, ये बनाए, वो बनाए, एक और मंदिर और बड़ा बनाए, ये बनाओ। नहीं, पिछले सत्रह साल से इसी मंदिर के इसी हॉल के अंदर हर सप्ताह कम से कम दो या तीन दिन पूरे कांग्रेगेशन के लिए नियमित रूप से कोई न कोई शिक्षा का कार्यक्रम चलता चला गया है। इसीलिए ये मंदिर श्रेष्ठतम मंदिरों में से है। और साथ-साथ जो युवा प्रचार यहाँ पर हो रहा है, बच्चों के लिए जो कार्यक्रम हो रहा है, और अन्य प्रकार के जो उत्सव मनाए जा रहे हैं, ये सब इस बात का परिचय है कि जैसे कलयुग बढ़ता जा रहा है, लोग और बुरी तरह से संतप्त हो रहे हैं उनको बचाने के लिए ऐसे मंदिर ही एक आशा का किरण है। तो अंतर्राष्ट्रीय कृष्ण भावनामृत संघ, इस्कॉन और इस्कॉन के गवर्निंग बॉडी कमीशन की ओर से मैं ISKCON Nashik और सभी भक्तों को हार्दिक शुभेच्छा व्यक्त करता हूँ, कृतज्ञता व्यक्त करता हूँ कि आपने श्रील प्रभुपाद जी के इस मिशन का नाम रोशन किया है, इस ISKCON Nashik को इतने श्रेष्ठ रूप से चलाकर। बहुत बहुत धन्यवाद। हरे कृष्ण। धन्यवाद। जय नरसिंहदेव भगवान की, भक्तराज प्रहलाद महाराज की, ताई गौर प्रेमानंदे।
His grace Gauranga प्रभु की। तो जिस प्रकार से गौरांग प्रभु ने इस मंदिर के बारे में।